दोस्तों स्वागत है आपका Blogging के एक ऐसे कोर्स में जिसमें आप तीन से छह महीने मेहनत करके पूरी जिंदगी तक लाखों रुपए कमा सकते हो। अब बहुत सारे लोग ये सोच रहे होंगे भाई तीन से छह महीने मेहनत तो करनी पड़ेगी, तो उन लोगों को मैं एक चीज बताना चाहता हूं। आप जब लोग स्कूल में जाते हो, दस बारह साल आप स्कूल में पढ़ाई करते हो, उसके बाद कॉलेज में आप पढ़ाई करते हो, उस पर लाखों रुपए खर्च करते हो, इतना सब पढ़ाई करने के बाद भी सच्चाई यह है आजकल इंडिया में बेरोजगारी बहुत बढ़ गई है। अगर पढ़ाई से इतना टाइम लगाने से, पैसा खर्च करने से नौकरी मिलती तो आज हर इंसान पैसा कमा रहा होता। और आज मैं जिस चीज के बारे में आपको बताने वाला हूं, Blogging का एक ऐसा तरीका जिसपे अगर आप सही ढंग से काम करते हो, सही ढंग से चीजों को समझते हो, तो आप उससे पूरी लाइफ तक पैसा कमा सकते हो। बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिन्होंने Blogging के बारे में कभी नहीं सुना होगा, तो वो उनको घबराने की जरूरत नहीं है। इस वीडियो में मैं आपको बिल्कुल जीरो से एडवांस Blogging करने की उतनी नॉलेज दूंगा जितने से आप पैसा कमा सकते हो। हम फालतू का कुछ भी नहीं सीखेंगे जिससे आप कंफ्यूज हो जाओ और आपको आगे काम करने में दिक्कत आए। मैं आपको सबसे आसान तरीका Blogging करने का बताऊंगा। अगर आपने उसे कॉन्टिन्यूसली तीन से छह महीने तक सीख कर अच्छे से कर लिया तो आप घर बैठे पैसा कमाना स्टार्ट कर लोगे। लेकिन कुछ लोग ऐसे होंगे जो ऑलरेडी Blogging कर रहे हैं लेकिन उनको कुछ रिजल्ट नहीं मिल रहा, उन्होंने पैसा भी खर्च कर दिया, अपना टाइम भी लगाया, मेहनत भी करी, लेकिन उसके बाद भी रिजल्ट नहीं मिल रहा। तो भाई उन लोगों को भी ये वीडियो पूरा देखना है, क्योंकि आज मैं आपको कुछ ऐसा बताऊंगा जिससे कुछ भी हो जाए फ्यूचर में, चाहे एआई आ जाए, चाहे गूगल की कोई अपडेट आ जाए, कुछ भी हो जाए, आप अपने Blog से पैसा कमाते रहोगे, आपके Blog पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये कोर्स जो मैंने बना रहा हूं Blogging का, सबसे आसान कोर्स है यूट्यूब के ऊपर, जिसे कोई भी इंसान कर सकता है। आपको कोई टेक्निकल नॉलेज नहीं चाहिए, बिल्कुल जीरो से हर चीज आपको step by step बताऊंगा, बिल्कुल आसान भाषा में, ताकि आप घर बैठे अपने मोबाइल, लैपटॉप और कंप्यूटर का यूज करके आप Blogging स्टार्ट कर सको। तो भाई इस कोर्स को आपको कैसे देखना है, इसका एक भी सेकंड मिस नहीं करना। और एक चीज मैं स्टार्टिंग में ही बता देता हूं, अपने मन में ये चीज नहीं लेके आनी कि ये चीजें बेकार हैं, इससे कुछ नहीं होता, अपने व्यूज के लिए बनाया जा रहा है। इससे पहले भी मैंने काफी सारे कोर्सेज की वीडियोस डाली हैं और उनका रिजल्ट बहुत ज्यादा अच्छा रहा है। मैं ये नहीं कहूंगा सभी ने पैसा कमाया, कुछ आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। ये हमारे सब्सक्राइबर हैं, इन्होंने Blogging सीखी, अब देखो ये पैसा कमा रहे हैं अपने Blog से, ठीक है। इसके साथ साथ हम एक पाकिस्तान के हमारे सब्सक्राइबर हैं, मैंने एक साल पहले एक वीडियो डाली थी पीडीएफ कोर्स की Blogging के, उन्होंने उस वीडियो से एक साल में चार हजार से ज्यादा डॉलर, यानी आप लगा के चलो तीन लाख साढ़े तीन लाख हजार रुपए उन्होंने कमा लिए एक साल में सिर्फ उस वीडियो के आधार पर। लेकिन अभी वो चीज बंद हो गई, क्यों? क्योंकि धीरे धीरे गूगल की चीजें बदलती रहती हैं। लेकिन आज जो कोर्स मैं आपको कराने वाला हूं वो फ्यूचर में कभी बंद नहीं होगा अगर आप इसको अच्छे से समझ लेते हो। तो भाई जो ये कोर्स करवा रहा हूं इसके रिजल्ट भी आपके साथ मैं शेयर करूंगा जब लोग इससे पैसा कमाने लग जाएंगे। तो आपको करना क्या है, पूरा पॉजिटिव माइंड रख के कि हाँ भाई जो हमें करवाया जा रहा है वो हंड्रेड परसेंट सही है। आप खुद भी रिसर्च कर सकते हो गूगल पे जाकर कि जो मैं बता रहा हूं वो ठीक है या फिर ऐसे ही अपने फायदे के लिए बता रहा हूं, आप रिसर्च कर सकते हो। तो आपको क्या करना है, कैसे करना है, वो सारी की सारी चीजें मैं आपको इस कोर्स में बताऊंगा। तो बने रहिए हमारे साथ, आज बहुत ही ज्यादा मजा आने वाला है इस कोर्स के अंदर। तो भाई सबसे पहले इस कोर्स में हमारा सबसे पहला पार्ट आता है कि ये कोर्स किन लोगों के लिए है। भाई हर चीज हर इंसान के लिए नहीं होती, ठीक है। अगर मैं आपसे सिंपल सी एक बात कहूं, अगर मुझे प्रोग्रामिंग आती है, मुझे डिजिटल मार्केटिंग आती है, तो मैं आपको बोलूं भाई आप प्रोग्रामिंग सीख लो, आपका इंटरेस्ट ही नहीं है तो आप प्रोग्रामिंग नहीं सीख पाओगे। बिल्कुल वैसे ही जैसे कि हम बात करें, सोनू निगम बहुत अच्छे सिंगर हैं, अगर आप उनको ये कहो कि आप एक्टिंग करो और उन्होंने ट्राई भी किया लेकिन वो अच्छे एक्टर नहीं बन पाए। यानी हर इंसान के अंदर हर तरह की कैपेबिलिटी नहीं होती है। तो ये जो कोर्स है किन लोगों के लिए है वो मैं आपको बता देता हूं। पांच पॉइंट्स, अगर आप इन चीज से एग्री करते हो तो ही इस कोर्स को फॉलो करना, अदरवाइज अभी छोड़ के जा सकते हो। सबसे पहली चीज, अगर आप सीखने के लिए तैयार हो तो आप इस कोर्स को देखें। देखो मैं एक चीज मानता हूं कि मैं इस कोर्स में आपको बहुत सारी चीजें सिखाऊंगा, अगर आप उन्हें स्किप कर करके देखोगे तो आप नहीं सीख पाओगे। लेकिन जो चीजें मैं आपको बता रहा हूं, आप ये मेंटेलिटी के साथ देखोगे कि राहुल भाई हमें सिखा रहे हैं, हम सीखने को तैयार हैं और आगे भी हमें जरूरत पड़ेगी तो हम इंटरनेट पे रिसर्च करके सीखते रहेंगे। तो आप अगर इस तरह का नेचर लेकर चल सकते हो तो इस कोर्स में आपका स्वागत है। दूसरा, ये कोर्स उन लोगों के लिए जो लाइफ में कुछ बड़ा करना चाहते हैं। अब देखो बड़ा तो बहुत लोग करना चाहते हैं, लोग शेख चिल्ली की तरह ख्वाब देखते हैं बैठे बैठे कि अब ये कर लूं वो कर लूं, लेकिन इसके साथ साथ आपके अंदर जिद भी है। आपने सोच तो लिया हम बड़ा करेंगे, हम लाइफ में पैसा कमाएंगे, हम अपने सपनों को पूरा करेंगे, अपने माँ बाप के सबके सपनों को पूरा करेंगे, लेकिन अगर आपके अंदर उसके साथ साथ जिद नहीं है तो आप कोई भी काम नहीं कर पाओगे। मैं आपको अपने एक्सपीरियंस से बताता हूं कि यार आज के टाइम पे मैं दो तीन साल हो गए मुझे, मैंने जुलाई 2022 से मैं कंटिन्यू यूट्यूब पे काम कर रहा हूं। तो मैंने Blogging में बहुत सारे वीडियोस डाले, बहुत सारे लोगों से मेरी बात होती है, मैं कमेंट्स के रिप्लाई करता हूं, व्हाट्सएप नंबर मैंने दिया हुआ है, मैं सबसे बात करता हूं। तो मैंने बहुत सारी चीज़ें देखी, Blogging में जो सक्सेस रेशो है वो सौ में से दस लोग ही सक्सेसफुल हो पाते हैं। उसका रीज़न क्या है कि लोगों के अंदर जिद नहीं है, लोग देखा देखी काम शुरू कर लेते हैं, भाई इसने Blogging का कोर्स डाला, इससे पैसा बनता है, चलो मैं भी कमा लेता हूं। ये काम नहीं करना। अगर आप जिद के साथ करोगे कि हाँ मैंने भाई का वीडियो देखकर कोर्स स्टार्ट कर रहा हूं, मैंने Blogging स्टार्ट करी तो मैं छोड़ूंगा नहीं भाई, चाहे मैं फेल होता रहूं लेकिन मैं करूंगा, मैं चीजों को सीखता रहूंगा। अगर आप ये एटीट्यूड लेकर कर सकते हो तो इस कोर्स में आपका स्वागत है। तीसरी चीज आती है भाई पेशेंस। अब ये क्या चीज है मैं आपको बताता हूं। देखो मैं एक चीज आपको छोटा सा उदाहरण देना चाहूंगा। आप कहोगे राहुल भाई कोर्स करवाइए, किन बातों में उलझ गए। तो भाई ये जो पार्ट होते हैं ना जो मैं आपको बता रहा हूं, आप कहोगे ज्ञान दे रहे हो, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है और ये आपको आगे समझ आएगा। अब पेशेंस तीसरा पॉइंट क्यों इंपॉर्टेंट है? जब हम कोई भी काम करते हैं, सपोज करो आपने अपनी प्लस टू करी और आप जॉब करना चाहते हो, सपोज करो कंप्यूटर्स के अंदर, आपको कंप्यूटर की बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है, तो क्या आपको कोई जॉब दे देगा? आप कहोगे नहीं देगा। तो उसके लिए आपको तीन से छह महीने या जितने भी टाइम का कंप्यूटर कोर्स होगा वो करना पड़ेगा, उसकी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, तब जाके आपको जॉब मिलेगी और जॉब करने के एक महीने बाद आपको सैलरी मिलेगी, मतलब छह से सात महीने आपके सीखने में और प्रैक्टिस करने में निकल जाएंगे। समझ आई? ये चीजें होती हैं बाहर, आपको पता ही है। सेम चीज Blogging में होगी। जब आप इसको करोगे तो Blogging का एक प्रोसेस है, मिनिमम छः, तीन से छः महीने आपको कंटिन्यू काम करना पड़ेगा, चीजों को सीखना पड़ेगा। उसके बाद आप उम्मीद लगा सकते हो आप Blogging से पैसा कमा सकते हो। कितना कमा सकते हो मेरे दोस्त, उसकी कोई लिमिट नहीं है। Blogging से लोग लाखों कमा रहे हैं, करोड़ों कमा रहे हैं, और कोई सिर्फ मेहनत करके टाइम वेस्ट करके भी जा रहा है। सच्चाई है, क्योंकि वो लोग समझ नहीं पाते, वो लोग पेशेंस नहीं है। तो अगर आपके अंदर इतनी पेशेंस है कि आप तीन साल कॉलेज में डिग्री करते हो ये सोचकर कि भाई तीन साल तो मुझे एक भी पैसा नहीं मिलेगा, बल्कि मैं पैसा लगा रहा हूं, मैं मेहनत कर रहा हूं, तो अगर यही सोचकर आप Blogging करते हो, मेहनत करते हो, चीज़ों को सीखते हो, तो आप Blogging में सक्सेसफुल हो जाओगे। तो आपके अंदर पेशेंस है तो भी आप इस कोर्स को कर सकते हो। इसके बाद बारी आती है भाई फोर्थ पॉइंट की, जो है कंसिस्टेंसी। तो कंसिस्टेंसी का मतलब क्या है? कुछ लोग Blogging स्टार्ट करते हैं, दस दिन, पंद्रह दिन, बीस दिन, पचास दिन करेंगे और उसके बाद छोड़ देंगे, या फिर दो दिन करी फिर छोड़ दी, फिर करी फिर छोड़ दी। अगर आप ये काम करने वाले हो तो आप इस कोर्स को स्टार्ट ना करें। कंसिस्टेंसी का मतलब क्या है, जिस टॉपिक पे आप Blog बनाओगे सारी की सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा, आपको डेली काम करना है। अगर आप ये कर सकते हो तो ही इस कोर्स को स्टार्ट करें। इसके बाद आता है हमारा फाइनल पॉइंट, पांचवा पॉइंट, नेवर क्विट। अगर आप ये एटीट्यूड लेकर Blogging स्टार्ट करते हो कि मैं छोड़ूंगा नहीं, चाहे कुछ भी हो जाए, मैं इस चीज़ में सफलता हासिल करके रहूंगा, चाहे कितने ही फेलियर्स आए, कितनी ही प्रॉब्लम्स आए, मैं Blogging में सफल होकर दिखाऊंगा। अगर आप ये एटीट्यूड लेकर इस blogging course को स्टार्ट करते हो तो मेरे दोस्त आपको कोई भी नहीं हरा पाएगा। और एक चीज़ आपको अपने माइंड में रखनी है कि मुझे कोई नहीं हरा सकता, मैंने ये काम शुरू किया है तो इससे पैसा कमा के रहूंगा। अगर आप इन पांच पॉइंट से एग्री करते हो तो मैं आपको सारी चीजें बहुत आसान भाषा में बताता हूं कि किस तरीके से आप Blogging से बहुत पैसा कमा सकते हो। वो सारी की सारी चीजें मैं आपको सबसे आसान तरीके से बताऊंगा। इससे आसान Blogging का कोर्स कोई हो ही नहीं सकता। आप करके देखो, मेहनत करके देखो, रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पूरी मोटिवेशन के साथ, एक खुशी के साथ कि राहुल भाई से आज कुछ नया सीख कर जाएंगे। तो गाइस सबसे पहले हम बात करते हैं दो हज़ार चौबीस में अगर आप Blogging स्टार्ट कर रहे हो तो उससे किस तरीके से पैसा कमाया जाएगा, किस तरीके से काम किया जाएगा। तो सबसे पहले बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करते हैं। देखो, अगर हम Blogging होती क्या है, अगर हम नॉर्मल भाषा में बोलें तो आप गूगल पे जाते हो, गूगल पे आप कुछ भी सर्च करते हो। सपोज करो आपको पिज्जा बनाना है, लेकिन आपको पिज्जा बनाना नहीं आता, आप घर में पिज्जा बनाना चाहते हो, तो आप गूगल पे जाओगे, क्या लिखोगे, how to make pizza at home, या घर पर पिज़्ज़ा कैसे बनाएं बिना ओवन के। आप ऐसी चीज़ें लिखते हो, आपके सामने ढेरों रिजल्ट्स खुल जाते हैं। उसके बाद आप क्या करते हो, जो भी आपको पसंद आता है, जो आपको अच्छी लगती है वेबसाइट, उसको खोल लेते हो, वहां जाके अपनी जानकारी देख लेते हो। तो जो वेबसाइट आपने खोली इनको Blog बोला जाता है। मतलब जहां पे किसी पर्टिकुलर चीज़ के रिगार्डिंग आपको इंफॉर्मेशन मिल रही है उसको बोला जाता है Blog.
समझ आया? अब ये जो Blog होते हैं, ठीक है, ये कौन बनाता है? आपके जैसे और मेरे जैसे लोग ही Blog बनाते हैं। बना लिया, उस पर Article लिखते रहते हैं, लिखते रहते हैं। तो आप सोच रहे होंगे इन पे पैसा कैसे बनता है। पैसा बनाने के Blogging में बहुत तरीके होते हैं। सबसे कॉमन जो तरीका होता है कि जब आप किसी Blog को खोलते हो, आपने देखा होगा अक्सर वहाँ पे विज्ञापन आ रहे होते हैं, एड्स आ रही होती हैं। तो ये जो एड्स होती हैं, इन पर कोई भी हमारे Blog पे आया, जानकारी पढ़ने आया, जैसे आप पिज़्ज़ा की रेसिपी देखने गए तो आपने देखा वहाँ पे विज्ञापन आ रहे हैं। अब आप पिज़्ज़ा की रेसिपी देख रहे हो, आपको साइड में विज्ञापन आता है मोजरेला चीज़ का, ठीक है। अब पिज़्ज़ा बनाने के लिए चीज़ तो चाहिए होता है, तो आपने देखा इतने रेट में मिल रहा है, आपने उस पर क्लिक किया ऐड पे और आप किसी वेबसाइट पे चले गए, वहां आपने देखा पिज़्ज़ा का जो चीज़ है मोजरेला, उस पर डिस्काउंट मिल रहा है, आपने वहां से खरीद लिया। अब आपने तो खरीद लिया, लेकिन जिसका Blog था, जिस पे वो एडवर्टाइजमेंट आ रही थी, उसको कुछ पैसे उसके अकाउंट में मिल जाएंगे। मतलब एक गूगल की ही कंपनी है गूगल एडसेंस, जो हमें एडवर्टाइजमेंट देती है ब्लॉगर्स को, ठीक है। कैसे अप्लाई करना है, कैसे एड्स मिलेंगी, सारी चीज़ें इस कोर्स में बताऊंगा। तो हमारा गूगल एडसेंस का जो अकाउंट होता है, उसमें जो भी हमारी एड्स पे क्लिक करता है वो पैसा वहाँ इकट्ठा होता रहता है, ठीक है। जब वो सौ डॉलर हो जाते हैं, हम उन्हें अपने बैंक अकाउंट में डायरेक्टली वो भेज देते हैं हर महीने की इक्कीस तारीख को। क्या प्रोसेस होता है वो हम आगे समझेंगे। अब आप सोच रहे होंगे कितना पैसा कमा सकते हैं। अब सपोज करो आपके Blog पे हर महीने लाखों लोग आ रहे हैं, तो आप सिर्फ एडवर्टाइजमेंट के थ्रू लाखों रुपए कमा सकते हो। लाखों नहीं तो भाई पचास हजार से एक लाख तो कमा ही सकते हो अगर अच्छे खासे लोग आपके Blog पे आ रहे हैं। और जब लोग हमारे Blog पे आते हैं, इसको हम Blogging की भाषा में बोलते हैं हमारे Blog पे ज़्यादा ट्रैफिक आ रहा है, यानी ज़्यादा लोग आएंगे मतलब ज़्यादा ट्रैफिक आ रहा है, कम लोग आ रहे हैं तो कम ट्रैफिक आ रहा है। तो जितना ज़्यादा ट्रैफिक आएगा उतना ही ज़्यादा आप पैसा बनाओगे। तो पहला तरीका ये होता है Blog से पैसा कमाने का, सबसे कॉमन है। दूसरा होता है कि अमेजॉन है, उसका एक एफिलिएट प्रोग्राम होता है, आप उसको फ्री में ज्वाइन कर सकते हो, वो मैं आपको आगे बता दूंगा कैसे करना है। तो वहां से सपोज करो आप किसी चीज़ पे Article लिख रहे हो, जैसे आपने ही Article लिख दिया पिज़्ज़ा कैसे बनाएं। अब पिज़्ज़ा बनाने में आप तवे का यूज़ कर रहे हो, चीज़ का यूज़ कर रहे हो, पिज़्ज़ा सॉस का यूज़ कर रहे हो, तो लोगों को उनकी ज़रूरत पड़ेगी। तो आप अपने अमेज़न अकाउंट पे जाओगे, वहाँ से लिंक लोगे पिज़्ज़ा सॉस का और कहोगे आपको खरीदनी है, तो आप यहाँ से खरीद सकते हो। कोई भी उस लिंक पे क्लिक करके अमेज़न से खरीदेगा, आपको उसका कुछ परसेंट कमीशन मिल जाएगा। तो दूसरा तरीका ये होता है। मतलब Blog से पैसा कमाने के भाई बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन सबसे बढ़िया क्या है, गूगल एडसेंस और एफिलिएट मार्केटिंग। समझ आया हम करने क्या वाले हैं? हम जो आप लोग पढ़ते हो गूगल पे जाकर उसी टाइप के Blog बनाएंगे। अब आप सोच रहे होंगे भाई बहुत मुश्किल होगा, मुझे तो टेक्निकल नॉलेज नहीं है, मुझे तो कुछ नहीं आता। मैंने आपको सबसे पहले बोला था पांच पॉइंट्स की ये चीज़ें तो सोचनी ही नहीं है कि मुझे कुछ नहीं आता। सबसे आसान भाषा में आपको Blogging सिखा के जाऊंगा, आपसे वादा करता हूं। आपको कुछ नहीं आता तब भी आप अपना Blog बना सकते हो। बस यहां पे एक चीज़ फीड कर लेना, मैं सारी चीज़ें कर सकता हूं, ठीक है, बाकी सब हो जाएगा। अगर आपने सोच लिया ना मैं नहीं कर सकता, फिर कुछ नहीं होगा। तो अब आपको समझ आया Blogging क्या होती है और Blog से पैसा कैसे कमाते हैं। इसके बाद बारी आती है कि जब भी Blogging आपको समझ आ गई, अब Blogging स्टार्ट कैसे करनी है, उसके लिए हमें Blogging के लिए एक टॉपिक चुनना होता है कि हम किस टॉपिक पे Blogging करें। अगर आप ये सोच रहे हो, भाई मैं आपको एक सिंपल सा आंसर करता हूं कि आपको Blogging के लिए टॉपिक कैसे चुनना है। अब देखो यहाँ पे क्या हुआ, आपकी एक आंख में दिक्कत हुई, ठीक है, भगवान ना करे आपकी आंख में दिक्कत हो, हम एग्जाम्पल ले रहे हैं, चलो आपकी छोड़ो, कोई पर्सन है उसकी आंख में कुछ दिक्कत हो गई, ठीक है, कोई प्रॉब्लम हो रही है, दर्द हो रहा है उसकी आंख में, तो उसके पास दो ऑप्शन है, ठीक है। एक ऑप्शन है उसके घर के पास एक डॉक्टर है जो कि सारी तरह की दवाइयाँ देता है, आँख नाक कान मुंह सब तरह की दवाइयाँ दे देता है, मतलब पूरे शरीर का कोई भी दिक्कत हो उससे जाके दवाई ले लो। दूसरा डॉक्टर है जो सिर्फ आँख का स्पेशलिस्ट है। तो आपके अकॉर्डिंग उस बंदे को किस पे जाना चाहिए? आप कहोगे आँख के स्पेशलिस्ट पे जाना चाहिए, है ना। तो ऐसे ही Blogging में होता है कि बहुत सारे टॉपिक होते हैं, आप रेसिपीज़ पे बना सकते हो, पॉलिटिक्स पे बना सकते हो, एंटरटेनमेंट पे बना सकते हो, टेक्नोलॉजी पे बना सकते हो, या कोई भी छोटा टॉपिक हो बड़ा टॉपिक हो, आप किसी पे भी बना सकते हो। तो कहने का मतलब ये है कि आप अपने इंटरेस्ट के अनुसार जिस चीज़ में आपकी रुचि हो, जिस चीज़ से रिलेटेड आप इंटरनेट पे जानकारी पढ़ते हो, ठीक है, आपको वही टॉपिक चुनना है अपने Blog के लिए। उस टॉपिक के अलावा आपको कोई और टॉपिक अपने Blog पे नहीं डालना। इतना समझ आया? यानी जब भी हम Blog टॉपिक चुनेंगे तो Blog टॉपिक को टेक्निकल भाषा में बोला जाता है Blog निश, ठीक है, N I C H E, blog niche, ठीक है। तो Blog निश जब भी मैं बोलूँ तो समझ लेना Blog टॉपिक। तो आप जो भी Blog का टॉपिक चुनोगे वो आपकी पसंद का होना चाहिए और एक ही टॉपिक पे आपको सारी चीज़ें करनी है। कैसे लिखना है वो मैं आपको आगे बता दूंगा। समझ आया? मतलब हमें खिचड़ी नहीं बनानी कि हम हेल्थ का भी डाल रहे हैं, फिटनेस का भी उसका टेक्नोलॉजी का भी डाल रहे हैं, एंटरटेनमेंट का भी डाल रहे हैं, पॉलिटिक्स का भी डाल रहे हैं। खिचड़ी नहीं बनानी, हमें अपनी पसंद का टॉपिक चुनना है जिसमें हम जानकारी पढ़ सकें। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ कि अपनी पसंद का, उसका मैं आंसर देता हूँ आपको। देखो सिंपल सी चीज़ है, हम Blogging करेंगे तो हमें सारी चीज़ों की जानकारी तो नहीं होगी ना कि हम इतना ज़्यादा लिख सकें, हमें जगह जगह से जानकारी पढ़नी पड़ेगी, फिर हम अपने Blog पे लिखेंगे। तो जब हम पढ़ेंगे, अगर हम अपने पसंद के टॉपिक पे नहीं करेंगे तो हम बोर हो जाएंगे, बोर हो जाएंगे तो काम करने में मज़ा नहीं आएगा, मज़ा नहीं आएगा तो बहुत जल्दी छोड़ देंगे, तो सफलता मिलेगी ही नहीं, ठीक है। अगर अपने पसंद के टॉपिक पे करोगे, सपोज आपको स्पोर्ट्स न्यूज़ पढ़ना बहुत पसंद है, स्पोर्ट्स पे Blog बना लिया, अब पढ़ रहे हो, पढ़ने में भी मज़ा आ रहा है, लिखने में भी मज़ा आएगा क्योंकि आपकी पसंद का टॉपिक है। समझ रहे हो ना चीज़ें? तो अपनी पसंद का टॉपिक चुनना है। अब टॉपिक क्या चुनना है उसके लिए मैं आपको कुछ समझाता हूं, आपको अपनी चॉइस के हिसाब से चुनना है। देखो अगर आपको पॉलिटिक्स में इंटरेस्ट है तो आप पॉलिटिकल के ऊपर Blog बना सकते हो। जो भी पॉलिटिक्स से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आप अपने Blog पे शेयर करो, चाहे पुरानी है हिस्ट्री की, प्रेजेंट में क्या चल रहा है, आगे क्या हो सकता है, पॉलिटिक्स पे बना लो। अगर आपको वेब सीरीज में, एंटरटेनमेंट में, आपको इंटरेस्ट है आप एंटरटेनमेंट में बनाओ। अगर आपका दिमाग ना टेक्निकल है थोड़ा, आप ये सोचते हो भाई कंप्यूटर में ये चीज़ है ये कैसे होगी, मोबाइल में ये दिक्कत हो गई ये ठीक कैसे होगी, आप टेक में टिप्स एंड ट्रिप्स पे बना लो, यानी कैसे होती है तो हाउ टू से रिलेटेड हो जाता है। अगर आप खाना बहुत अच्छा बनाते हो, रेसिपीज नई नई इन्वेंट करते हो, या आपको बहुत अच्छी अच्छी नॉलेज है, आप रेसिपीज पे बनाओ, ठीक है। अगर आपका फैशन सेंस अच्छा है, ठीक है, आप उस पर बना सकते हो। अगर आपको ब्यूटी की नॉलेज है कि किस कौन सा प्रोडक्ट किस चीज़ के लिए अच्छा है, आप गर्ल हो तो आप उस चीज़ पे बना सकते हो। मतलब जिस चीज़ में आपको थोड़ा इंटरेस्ट और थोड़ी नॉलेज है ना, आपको उसके ऊपर Blogging करनी है। मैं पर्टिकुलर ये नहीं कहूँगा आप ये चीज़ चुन लो। अगर आप स्टॉक मार्केट में इंटरेस्ट रखते हो, सीख रहे हो, कोई भी चीज़ सीख रहे हो, आप उसके ऊपर Blog बना लो। जो सीख रहे हो वही लोगों को सिखाओ, सिंपल सी चीज़ है। तो आपको सबसे पहले Blogging करने से पहले अपने लिए एक टॉपिक डिसाइड करना है जो आपकी पसंद का हो। समझ आया? किसी से मत पूछना मैं किस टॉपिक पे Blog बनाऊं, अपनी पसंद देखो और उस पे आपको Blog बनाना है। अब उसके बाद ये जब चीज़ हमारी डिसाइड हो जाती है कि हमें Blogging किस टॉपिक पे करनी है, उसके बाद सेकंड स्टेप हमारा जो आता है वो आता है कि Blog बनाने के लिए हमें ज़रूरत पड़ती है एक Blog के नाम की, जिसे डोमेन नेम बोला जाता है, और हमें ज़रूरत पड़ती है होस्टिंग की। अब ये डोमेन और होस्टिंग क्या होते हैं मैं आपको बहुत ही आसान भाषा में बता देता हूँ। जैसे कि आप फेसबुक पे जाते हो, फेसबुक पे आपकी प्रोफाइल फोटो होती है, आप स्टेटस लगाते हो, आप दोस्तों को फॉलो करते हो, आप वीडियो अपलोड करते हो, वीडियो देखते हो। तो जो फेसबुक डॉट कॉम नाम है ये क्या है? ये फेसबुक का नाम है जिसे डोमेन नेम बोला जाता है। ऐसे ही आपके Blog का नाम होगा। अगर आप आज तक देखोगे, आज तक डॉट कॉम, ये आज तक का नाम है, कोई भी आज तक डॉट कॉम लिखेगा आज तक की वेबसाइट खुल जाएगी। तो ये तो होता है डोमेन नेम। ऐसे ही आपका डोमेन नेम होगा, बिल्कुल फ्री में मिलेगा, मैं बताऊंगा कैसे मिलेगा, ठीक है। आपका एक डोमेन नेम होगा जिस नाम से आपके Blog को जाना जाएगा। दूसरी चीज आपकी होगी एक होस्टिंग। होस्टिंग क्या होती है? होस्टिंग एक कंप्यूटर होता है बेसिकली, ठीक है, एक कंप्यूटर होता है जिसके ऊपर आप जो भी अपने Blog पे फोटो डालोगे, कुछ भी डालोगे, वो वहां पे सेव होगी उस कंप्यूटर पे। तो होस्टिंग जो चीज़ होती है ना भाई, एक कंप्यूटर होता है जिसको सर्वर बोला जाता है, जो 24 घंटे इंटरनेट और बिजली से जुड़ा रहता है, यानी चलता रहता है, उसको सर्वर बोलते हैं। उस कंप्यूटर से हम आपके डोमेन को कनेक्ट कर देते हैं, जो कि बिल्कुल आसान है। आप ये मत सोचना कैसे होगा, जस्ट टिक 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 करना है, हो गया, नेक्स्ट नेक्स्ट करके, तो वो आपके कंप्यूटर से जुड़ जाएगा, आपके मतलब सर्वर से जुड़ जाएगा। तो जो सर्वर होता है ना, हम घर पे भी बना सकते हैं, बिल्कुल आसान है, मुझे आता है बनाना, लेकिन उसमें दिक्कत ये होती है भाई 24 घंटे बिजली देना, इंटरनेट से जुड़ा रहे, जहां वो बंद हुआ हमारी वेबसाइट बंद हो जाएगी। तो ऐसे में बहुत सारी कंपनीज अपने बड़े-बड़े सर्वर बनाती हैं और उसके बाद उन पे स्पेस को किराए पे देती हैं। मतलब जो इस सर्वर से हम स्पेस किराए पे लेते हैं, इस सर्विस को होस्टिंग बोला जाता है। तो उसका वो चार्जेस लेती हैं, ठीक है, नॉर्मली साल के चार्जेस होते हैं। तो सबसे बढ़िया डोमेन और होस्टिंग जो प्रोवाइड करती है मार्केट में बहुत कंपनीज हैं, कोई सस्ती है, कोई बहुत महंगी है, लेकिन जो अच्छी क्वालिटी कम पैसों में काम चला देता है अच्छे नए नए ब्लॉगर्स का, वो है Hostinger कंपनी, जिसको मैं भी पर्सनली अपने दो तीन ब्लॉग्स पे यूज़ कर रहा हूँ। अब Hostinger कंपनी बेस्ट है। अगर आप यहाँ से होस्टिंग परचेज करते हो Hostinger से, तो आपको यहाँ पे दो बेनिफिट होंगे। सबसे पहला बेनिफिट क्या होगा मैं आपको बताता हूँ, आपको नाम फ्री में मिलेगा। दूसरा बेनिफिट ये होगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा जो कि मेरा affiliate link है। अगर आप उस लिंक पे क्लिक करके Hostinger से होस्टिंग लेते हो तो आपको एक तो एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा, प्लस हम जो ब्लॉग बनाएंगे उसमें एक थीम यूज़ करेंगे जो कि अड़तालीस सौ रुपये की थीम है, वो आपको हम फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर देंगे, जिससे आपका ब्लॉग और अच्छा लगेगा। अगर आप ये ऑफर चाहते हो तो हमारे affiliate link से ले सकते हो, अदरवाइज आपकी मर्जी है। अब डोमेन होस्टिंग लेते कैसे हैं वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक मिलेगा उस लिंक पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। क्लिक करने के बाद अगर आप एक्स्ट्रा डिस्काउंट चाहते हो तो ही क्लिक करना। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, रिकॉर्डिंग ऑन कर लेता हूँ अपने लैपटॉप की ताकि आपको आसानी से समझा सकूं। तो गाइज जैसे ही आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक पे क्लिक करते हो आपके सामने Hostinger की वेबसाइट खुलेगी। आपको क्लेम डील के बटन पे क्लिक करना है। चार प्लान दिखेंगे, हो सकता है आपको तीन भी दिखें, लेकिन आपको प्रीमियम प्लान को सेलेक्ट करना है। अगर आपके पास पैसा बहुत है तो आप बिजनेस प्लान के लिए भी जा सकते हो जो थोड़ा महंगा पड़ता है। इसमें थोड़ी हमें चीज़ें अच्छी मिल जाती हैं, थोड़ा और फास्ट है और थोड़ा और ज़्यादा अच्छा है, लेकिन वही है पैसा नहीं है इतना ज़्यादा, तो आप प्रीमियम प्लान को सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे चूज़ प्लान पे क्लिक करना है और जैसे ही आप क्लिक करते हो यहाँ पर आपके सामने इस तरीके से एक दूसरा पेज खुल जाएगा। अब यहाँ पे चार चीज़ें होंगी कि कितने टाइम के लिए होस्टिंग लेना चाहते हो। देखो अगर आप कम से कम एक साल के लिए होस्टिंग लोगे तो आपको डोमेन नेम फ्री में मिलेगा, ठीक है। एक महीने के लिए लेते हो तो इसमें कुछ नहीं बनेगा, एक महीने में आप ढंग से Blogging सीख भी नहीं पाओगे और ये बहुत महंगा पड़ेगा, तो वन मंथ के लिए तो मत जाना, ठीक है। कम से कम एक साल, ज़्यादा से ज़्यादा आप चार साल के लिए सकते हो, हद से ज़्यादा सस्ता पड़ेगा। अगर आप चार साल का प्लान सेलेक्ट करते हो तो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, ये आपको नॉर्मली आठ हज़ार चार सौ उनतालीस का पड़ता है, लेकिन यहाँ पे आपने अगर हमारे लिंक से ओपन किया और आप ये कूपन अप्लाई करते हो तो इससे आपको डिस्काउंट मिल जाएगा पिचहत्तर सौ पचानवे। आपको डिस्काउंट यहाँ पे मिला ग्यारह सौ से ज़्यादा का, यहाँ पे अप्रोक्सीमेटली हज़ार से ज़्यादा का डिस्काउंट मिल गया। अगर आपके पास इतना पैसा नहीं है आप टू इयर्स के लिए जा सकते हो जो पैंतालीस सौ पचास के आसपास का पड़ता है, पैंतालीस सौ बासठ का। अगर आप कहते हो भाई इतना पैसा नहीं है तो आप वन ईयर के लिए जा सकते हो, जो कि यहाँ पे आपको सत्ताईस सौ नब्बे का इस टाइम पे पड़ रहा है, ठीक है। तो वन ईयर में आपको डोमेन भी मिलेगा, एक साल की होस्टिंग मिलेगी। अब जितनी आपकी भाई पॉकेट है उस हिसाब से आप चूज़ कर सकते हो। मैं नहीं कहूँगा आप करो, आपकी मर्जी है, मैं कोई फोर्स नहीं कर रहा हूँ, आपकी जैसी श्रद्धा आप कर सकते हो। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पे सेकंड स्टेप पे आना है, गूगल पे क्लिक करना है, अपनी ईमेल ईमेल आईडी को सेलेक्ट करना है, जो भी आपकी गूगल पे ईमेल आईडी है, और आपका यहाँ पे फ्री में अकाउंट बन जाएगा, ठीक है। और अपनी नई ईमेल आईडी ही यूज़ करना जो अभी तक आपने Hostinger पे कोई अकाउंट ना बनाया हो।
उसके बाद आपको यहाँ से पेमेंट मेथड सेलेक्ट करना है, जो भी आपका पेमेंट मेथड है उसको सेलेक्ट करो। सेलेक्ट करने के बाद सबमिट सिक्योर पेमेंट पे क्लिक करना है, आपकी होस्टिंग और डोमेन बाय हो जाएगा। इसके बाद हमारा नेक्स्ट काम क्या आएगा, होस्टिंग और डोमेन तो बाय हो गया, अब उसके ऊपर हमें ब्लॉग को बनाना भी तो है, ठीक है। तो ब्लॉग बनाने के लिए एक सॉफ्टवेयर है जो कि फ्री का सॉफ्टवेयर है, डोमेन होस्टिंग के साथ में आता है वर्डप्रेस। जिन लोगों को टेक्निकल नॉलेज नहीं है वो वर्डप्रेस की मदद से फ्री में ब्लॉग बना सकते हैं, ये इस सॉफ्टवेयर का काम होता है, ठीक है। तो वर्डप्रेस को कैसे डोमेन होस्टिंग पे इंस्टॉल करते हैं, कैसे अपने ब्लॉग को तैयार करते हैं, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता देता हूं।
तो गाइज सबसे पहले आपको यहाँ पे क्लिक करना है। आपसे पूछा जाएगा कि आपको अपनी वेबसाइट किसी और जगह से यहाँ पे ट्रांसफ़र करनी है, नई बनानी है। तो हम यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक करेंगे कि हमें नई बनानी है और नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आपसे पूछा जाएगा कि आप अपनी वेबसाइट को कैसे बनाना चाहते हो, तो यहाँ पे हमें वर्डप्रेस को सेलेक्टेड रहने देना है और क्रिएट विद वर्डप्रेस पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप, आपको अपनी इस ईमेल आईडी को याद रखना है और यहाँ पे आपको अपना एक पासवर्ड डालना है। ऐसा पासवर्ड आपको डालना है जो आपको याद रहे। इसी पासवर्ड की मदद से हम अपने वर्डप्रेस पे काम करेंगे, हम अपने ब्लॉग पे काम करेंगे। तो इस पासवर्ड को कहीं पे लिख के रख लेना ताकि आप इसे भूलो ना। इसके बाद सिंपली हम नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे पूछा जाएगा कि आप किस तरह की वेबसाइट बनाना चाहते हो, तो यहाँ पे हम वेबसाइट टाइप में कर देंगे ब्लॉग, ठीक है। इसके बाद हम नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपको क्या करना है, यहाँ आपको इस स्टेप को स्किप करना है, ठीक है। इसके बाद यहाँ भी हम इस स्टेप को स्किप करेंगे, हमें इसकी ज़रूरत नहीं है। इसके बाद यहाँ पे आपको अपना एक नाम खरीदना है। जैसे कि मैंने आपको बोला डोमेन नेम फ्री में मिलेगा, लेकिन डोमेन नेम को चूज़ कैसे करना है आपको वो मैं आपको पहले बता देता हूँ।
तो गाइज़ यहाँ पे जब डोमेन नेम रजिस्टर करने की बात आएगी तो यहाँ पे मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताना चाहता हूँ। देखो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या हैं मैं आपको क्लियरली बता देता हूँ। देखो जब हम डोमेन और होस्टिंग हमने लिया, अब हमें अपना नाम रजिस्टर करना है, तो जो टॉपिक आपने अपने ब्लॉग का सोचा है ना उसी से रिलेटेड आपको अपना डोमेन नेम लेना है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि मैंने एक ब्लॉग बनाया था स्टॉक मार्केट के ऊपर, तो मैंने उसका नाम रखा स्टॉक वाले डॉट कॉम, ठीक है, स्टॉक वाले डॉट कॉम। तो ये क्या है कि भाई मैंने उसके ऊपर ब्लॉग बनाया, तो मेरे ब्लॉग के नाम से ही पता लग रहा है कि स्टॉक वाले डॉट कॉम नहीं डॉट इन है मेरा। तो मैंने ब्लॉग बनाया स्टॉक मार्केट के ऊपर, तो स्टॉक वाले डॉट इन उसका नाम रख दिया, तो नाम से पता लग गया स्टॉक से रिलेटेड है। ऐसे ही जो भी टॉपिक आपने सेलेक्ट किया है उसी से रिलेटेड डोमेन नेम लेने की कोशिश करना। पहले आपकी कोशिश होनी चाहिए डॉट कॉम के लिए, ना मिले डॉट कॉम तो आप डॉट इन भी ले सकते हो, इसके अलावा और कोई मत लेना, डॉट कॉम या डॉट इन ही प्रेफरेंस रखना। और नाम के अंदर अपने डोमेन नेम के अंदर नंबर्स को मत लेके आना कि जैसे कोई लगा दिया दो चार पाँच उन्नीस सौ, ऐसा कुछ मत लाना। सिर्फ प्यारा सा छोटा सा नाम लेना जो एक ब्रांड लगे। आप एक ब्लॉग नहीं बना रहे हो, आप ये सोचकर ब्लॉग बनाओ कि आने वाले टाइम में ये एक ब्रांड बनेगा भाई, ये एक लोग जानेंगे। अगर आपने स्पोर्ट्स में बनाया तो स्पोर्ट्स का कुछ भी पढ़ना है तो आपके ब्लॉग का नाम लोगों की जुबान पर होना चाहिए, ये सोचकर काम करना है। छोटी सोच मत रखना, बड़ा सोचकर काम करना। तो नाम कैसा लेना है वो मैंने आपको बता दिया।
तो दोस्तों अब आप ये समझ चुके हो आपको नाम कैसे लेना है। तो यहाँ पे सपोज़ मैं कुछ भी नाम ले लेता हूँ, Rahul Upmanyu ज़ीरो सेवन, मैंने कुछ भी ले लिया, नंबर तो नहीं लेने।
तो मैं जस्ट आपके लिए कुछ भी ले लेता हूँ, ठीक है, जैसे कि मैं ये कर लेता हूँ। तो जो भी मुझे अवेलेबल मिलता है, पहली प्रायोरिटी जैसे कि मैंने आपको बताई यहाँ पे डॉट कॉम ही रहेगी, तो यहाँ पे मैं डॉट कॉम ही ले लेता हूँ। उसके बाद सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ। बस वो अवेलेबल होना चाहिए, अवेलेबल ना हो आप बार बार ट्राई कर सकते हो। इसके बाद यहाँ पे आपसे पूछा जाएगा, ये सारी इन्फॉर्मेशन मैंने पहले ही दे दी थी, अगर आपने नहीं दी हुई तो आपसे पूछा जाएगा आपका पहला नाम क्या है, लास्ट नेम क्या है, ईमेल आईडी खुद आ जाएगी, फ़ोन नंबर, आपका पूरा एड्रेस, ये आपको फिल कर देना है, ठीक है। तो उसके बाद सिंपली आपको जब आप ये सारी डिटेल्स डाल दोगे, फिनिश रजिस्ट्रेशन के बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपका जो डोमेन नेम है वो रजिस्टर होना शुरू हो जाएगा। और जैसे ही यहाँ पे रजिस्टर होगा, कुछ ही सेकंड्स के अंदर आपका जो वर्डप्रेस है वो भी ये ऑटोमेटिक Hostinger इंस्टॉल करना स्टार्ट कर देगा। तो हम यहाँ पे कुछ देर के लिए वेट कर लेते हैं जब तक कि ये सारा काम कर रहा है। ये चीज़ हो चुकी है। अभी हमसे पूछ रहा है कि जो आपका ब्लॉग है वो आप कहाँ पर दिखाना चाहते हो, मतलब कि आप कौन सी लैंग्वेज में काम करोगे, कौन सी कंट्री में आप अपने ब्लॉग को दिखाना चाहते हो, वो सेलेक्ट करो। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, आप जिस भी कंट्री में काम करना चाहते हो अपने ब्लॉग के लिए, टारगेटेड कंट्री जो भी आपकी होगी, अगर इंग्लिश में लिख रहे हो तो आप चाहोगे यूएसए में आपका ब्लॉग दिखे, तो वो सारी चीज़ें आपको क्या करनी है, ऐसे उस कंट्री को सेलेक्ट कर लेना है। क्योंकि मैं हिंदी में लिखूंगा तो मैं यहाँ पे इंडिया रहने देता हूँ। उसके बाद नेक्स्ट हम यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। अब देखो यहाँ पे ऑटोमेटिकली ये वर्डप्रेस को इंस्टॉल करना स्टार्ट कर देगा। आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, सारा का सारा काम ऑटोमेटिक Hostinger खुद करेगा। आपको जस्ट आराम से कप कॉफ़ी लेनी है और आराम से पीना है, बाकी सारा काम यहाँ पे खुद हो जाएगा। तो जब तक ये चीज़ हो रही है हम वेट कर लेते हैं। तो गाइज़ यहाँ पे ऑटोमेटिकली हमारा Hostinger ने वर्डप्रेस को इंस्टॉल कर दिया है। और यहाँ पे एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, आपको यहाँ पे वर्डप्रेस के ऑप्शन पे आना है और ओवरव्यू पे आना है। जैसे ही आप यहाँ पे आओगे तो यहाँ पे जो ये वाला ऑप्शन है एसएसएल सर्टिफिकेट, ये यहाँ पे एक्टिव होना चाहिए। अगर आपका एक्टिव नहीं होता और यहाँ पे इंस्टॉल लिखा आ रहा है तो आपको इंस्टॉल कर लेना है। इसके बाद फोर्स HTTPS को यहाँ से अपने आप ऑन हो जाएगा, अगर नहीं होता है इसको ऑन कर लेना और आधे घंटे वेट कर लेना, ये सारी चीज़ें अपने आप सेट कर देगा। अगर हम अपनी वेबसाइट को प्रीव्यू करते हैं तो कुछ इस तरह की हमारी वेबसाइट नज़र आएगी, जो कि बहुत सिंपल लग रही है। अब इसको कैसे एडवांस बनाना है, कैसे बहुत ही अच्छी लुक देनी है, वो मैं आपको आगे इस कोर्स में धीरे धीरे step by step बता दूंगा।
तो गाइज अब सारी चीज़ें हो चुकी हैं, आपका ब्लॉग भी बन गया, लेकिन काफ़ी सिंपल लग रहा है। हमें थोड़ा सा अच्छा ब्लॉग बनाना है। अब ब्लॉग को अच्छा कैसे बनाते हैं उसके लिए मैं आपको step by step बताता हूँ कि कैसे आपको ब्लॉग को डिज़ाइन करना है बिना किसी टेक्निकल नॉलेज के। हद से ज़्यादा आसान है, आप बस वीडियो देखते जाओ, पॉज करते जाना, करते जाना, फिर पॉज कर लिया, फिर कर लिया, ऐसे करोगे आपका ब्लॉग भी तैयार हो जाएगा। तो दोस्तों ब्लॉग को अच्छा लुक देने के लिए सबसे पहले देखो आपको थोड़ा सा बेसिक समझना है। देखो जब हमारा ब्लॉग दिखता है तो लोगों को कैसा दिखता है, वो इस तरीके का दिखेगा। मतलब ये हमारा फ्रंट पैनल है जहाँ से लोग हमारे ब्लॉग की जानकारी को पढ़ेंगे। तो एग्जाम्पल के लिए मैं आपको अपना एक ब्लॉग दिखाता हूँ। ये ब्लॉग है, यहाँ से आप सब लोग स्टॉक मार्केट की जानकारी ले सकते हो। लेकिन यहाँ पे मैं Article कैसे लिख रहा हूँ, ये मैंने जो चीज़ें डाली हुई हैं, ब्लॉग की सेटिंग करी हुई है, ये मैं कैसे कर रहा हूँ, इसके लिए हमारा एक एडमिन पैनल होता है जिसको खोलने का तरीका होता है, आपको अपने ब्लॉग का पूरा नाम लिखना है।
उसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, स्लैश लगाना है और यहाँ पे डब्ल्यू पी हाइफन एडमिन इस तरीके से लिख के एंटर करना है। जैसे ही आप एंटर करते हैं आपके सामने ये वाला पेज खुल जाएगा। अब यहाँ पे यूज़र नेम और पासवर्ड डालना है। ये यूज़र नेम और पासवर्ड वही वाला है जब हम वर्डप्रेस को इंस्टॉल कर रहे थे तो मैंने आपको यह बोला था कि इस ईमेल और पासवर्ड को याद रखना, इससे ही हम अपने वर्डप्रेस में लॉगिन करेंगे। तो आपको वो दोनों यहाँ पे डाल देना है और लॉगिन करना है। अब बाई चांस ऐसा होता है कि भाई आप भूल जाते हो, ठीक है, इस यूज़र नेम पासवर्ड को आप भूल गए, तो आप सोचोगे भाई मैं अपने वर्डप्रेस में लॉगिन कैसे करूं। आपको Hostinger को खोलना है, लॉगिन के बटन पे क्लिक करना है और जिस ईमेल आईडी से आपने डोमेन होस्टिंग को परचेज किया है वहां पे आपको गूगल पे क्लिक करके उससे लॉगिन कर लेना है। उसके बाद वेबसाइट्स पे जाना है। यहाँ आपको अपनी वेबसाइट का नाम दिखेगा, जैसे मेरी वेबसाइट का दिख रहा है। यहाँ पे मैं क्या करूँगा, एडमिन पैनल पे क्लिक करूँगा। जैसे ही मैं इस पे क्लिक करूँगा बिना यूज़र नेम पासवर्ड डाले मैं वर्डप्रेस के एडमिन पैनल में यहाँ से लॉगिन हो जाऊँगा। समझ आया? इसके बाद देखो हमें क्या करना है, हमें यहाँ पे पोस्ट में आना है और ऑल पोस्ट। पोस्ट का मतलब क्या है, जो हम Article अपने Blog पे डालेंगे, जो जानकारी डालेंगे वो पोस्ट होती है। तो यहाँ पे पहले से एक पोस्ट लिखी हुई है, हम इसको मूव टू ट्रैश कर देंगे। इसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ पे प्लगइन्स पे आना है, इंस्टॉल प्लगइन्स पे जाना है। प्लगइन्स क्या होती हैं, जैसे हमारे एंड्रॉयड मोबाइल में ऐप्स होती हैं, ऐसे ही वर्डप्रेस पे प्लगइन्स होती हैं। अब हम अपने मोबाइल में ऐप्स को क्यों इंस्टॉल करते हैं, ताकि हमारा काम आसान हो सके। ऐसे ही हम वर्डप्रेस का जो हमारा Blog होता है उस पर प्लगइन्स इसलिए डालते हैं ताकि हमारा काम आसान हो सके। तो यहाँ पे पहले से दो प्लगइन पड़ी हैं, हम इन्हें डीएक्टिवेट करके अप्लाई पे क्लिक करते हैं। इसके बाद यहाँ पे इनको डिलीट कर देते हैं, हमें इनकी ज़रूरत नहीं है। जो जो काम की प्लगिंग है मैं आपको बता दूंगा कौन कौन सी इंस्टॉल करनी है, कैसे इंस्टॉल करनी है। इतना करने के बाद सेटिंग्स पे आना है और यहाँ पे जनरल पे आना है। यहाँ पे आपको अपने Blog का नाम लिखना है। तो यहाँ पे जैसे कि मेरे Blog का नाम है ये, और इसके बाद यहाँ पे आपको लिखना है कि जो आप Blog बना रहे हो वो किस टॉपिक पे है। तो जैसे कि मेरा जो Blog है बॉलीवुड हॉलीवुड एंटरटेनमेंट न्यूज़ वगैरह पे है, तो मैंने एक लाइन में लिख दिया। इसके बाद सिंपली नीचे आके सेव चेंजेस पे क्लिक करना है और इसके बाद आपको यहाँ पे परमालिंक्स का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे आपको ये पोस्ट नेम वाले को सेलेक्ट रहने देना है। इसके बाद सेव चेंजेस पे क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद हमारे Blog की बेसिक सेटिंग हो जाएगी। अब हमें क्या करना है, जैसा कि मैंने आपको बोला था कि हम आपको अड़तालीस सौ रुपये की एक थीम देंगे, तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पे अपीयरेंस के अंदर थीम्स में आएंगे। यहाँ पे जो ये पहली थीम पड़ी है इसको हम थीम डिटेल्स पे क्लिक करके डिलीट कर देंगे कि हमें इसकी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि Blog हैवी रहता है, ज़्यादा चीज़ें हम डाल के रखेंगे। थीम डिटेल्स पे क्लिक करेंगे, डिलीट कर देंगे और इसको ओके कर देंगे। ऐड न्यू थीम पे आएंगे और यहाँ पे हम लिखेंगे जनरेट प्रेस। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ जनरेट प्रेस। अब आपने बोला था राहुल भाई, आपने कहा था आपके लिंक से लेंगे तो आप थीम फ्री में दोगे प्रीमियम, यही वाली थीम है। इसका पहले हमें फ्री वर्जन इंस्टॉल करना है, उसके बाद हम इसको प्रीमियम बना देंगे। वो कैसे बनाएंगे वो मैं आपको अभी बता दूंगा। तो सिंपली हम इसको इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे। इंस्टॉल पे क्लिक करने के बाद कुछ क्षणों के लिए हम यहाँ पे इंतजार करेंगे जब तक ये इंस्टॉल हो रही है। इसके बाद सिंपली इसको हम एक्टिवेट के बटन पे क्लिक करके एक्टिवेट कर लेंगे। यहाँ करने के बाद एक्टिवेट आपको क्या करना है, अपीयरेंस में हम आएंगे, सबसे पहले हम इसको थीम डिटेल्स पे जाते हैं दूसरी थीम की और इसको डिलीट कर देते हैं। हम एक ही थीम रखेंगे, ये यहाँ पे आ चुकी है। अपीयरेंस में हम जनरेट प्रेस में आएंगे तो आप देखोगे यहाँ पे हमारे पास ज़्यादा ऑप्शन नहीं आ रहे। ये देखो ज़्यादा ऑप्शन नहीं आ रहे। अब हमें यहाँ पे देखो प्रीमियम का भी ऑप्शन आ रहा है। अगर हम प्रीमियम पे क्लिक करेंगे तो कहेगा प्रीमियम थीम खरीदो। तो हम यहाँ पे प्लगिंग्स पे आते हैं, ऐड न्यू प्लगिंग पे क्लिक करते हैं। जैसे ही हम ऐड न्यू प्लगिंग पे क्लिक करेंगे, अपलोड प्लगिंग पे आना है। अब आपको क्या करना है, ये जो व्हाट्सएप नंबर दिख रहा है इस नंबर पे मेरी टीम से बात करनी है। मेरी टीम को आपको व्हाट्सएप पर मैसेज करना है, ठीक है, डायरेक्टली कॉल नहीं करनी, व्हाट्सएप पर मैसेज करना है। जब आप Hostinger से होस्टिंग खरीदोगे तो उसका जो पेमेंट स्क्रीनशॉट होता है वो आपको मेरी टीम को सेंड करना है। अगर आपने हमारे लिंक से लिया होगा तो मेरी टीम आपको एक जिप फाइल प्रोवाइड करेगी, आपको डायरेक्टली उसे डाउनलोड करना है। इस तरह की जिप फाइल होगी, डाउनलोड करके सिंपली उसे इंस्टॉल करना है, ठीक है, और उसके बाद एक्टिवेट कर देना है। इतना करने के बाद जो ऑप्शंस हमारे पास जनरेट प्रेस में आ रहे थे अब हमारे पास वो सारे प्रीमियम आ जाएंगे। मैं यहाँ पे दिखाता हूँ आपको, हम लेटेस्ट वर्जन देंगे, ठीक है। इसके बाद हम यहाँ पे जैसे ही अपीयरेंस में आते हैं जनरेट प्रेस के अंदर, आप यहाँ पे क्या करोगे, इन सब चीज़ों को एक्टिवेट कर दोगे। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, इन सभी को जल्दी से एक्टिवेट कर देता हूँ। ये मैंने एक्टिवेट कर दिया और यहाँ पे मैं क्या करूँगा, इसको एक्टिवेट करके रिफ्रेश करूँगा। जैसे ही रिफ्रेश करूँगा अब यहाँ पे प्रीमियम चला जाएगा, साइट लाइब्रेरी आ जाएगा। यहाँ पे हम जैसे आएंगे हमें बहुत सारी थीम्स यहाँ पे मिल जाएंगी। सिंपली हमें क्या करना है, यहाँ पे ब्लॉग को सेलेक्ट करना है। ब्लॉग को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे बहुत सारी थीम है, आप अपनी पसंद की भी चूज़ कर सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पे मार्केटर को सेलेक्ट कर रहा हूँ क्योंकि सबसे ज़्यादा लाइट और सबसे ज़्यादा सिंपल सी बढ़िया थीम ब्लॉग के लिए यही रहती है। यहाँ पे हम इंपोर्ट डेमो कंटेंट को बंद करके I understand पे क्लिक करके बिंग इंपोर्ट पे क्लिक कर देंगे, जिससे हमारे ब्लॉग की लुक थोड़ी सी अच्छी हो जाएगी। अगर हम व्यू साइट पे क्लिक करके रिफ्रेश करते हैं तो देखो पहले से लुक चेंज हो चुकी है। अब आगे हम इसको और अच्छा बनाएंगे, वो भी मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ। तो दोस्तों अब देखो हमें क्या करना है। जैसे कि आप इस ब्लॉग को देखोगे, मेरे यहाँ पे मेरा जैसे नाम लिखा आ रहा है स्टॉक वाले, मेरे ब्लॉग का नाम लिखा आ रहा है, ऐसे ही यहाँ पे अगर आप अपने ब्लॉग को देखोगे नॉर्मल लिखा हुआ आ रहा है। तो हमें यहाँ पे अपना लोगो लगाना है। इस चीज़ को लोगो बोला जाता है। इसके लिए आपको कैनवा डॉट कॉम को ओपन करना है और यहाँ पे फ्री में गूगल से या फिर फेसबुक से यहाँ पे साइन अप का ऑप्शन आ रहा होगा, आपको साइन अप कर लेना है। करने के बाद आपको यहाँ पे सिंपली सर्च करना है लोगो। लोगो के बाद यहाँ पे लोगो पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे क्रिएट अ ब्लैंक लोगो पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको बहुत सारे फ्री के डिज़ाइन में से भी सेलेक्ट कर सकते हो। इस तरह का डिज़ाइन मत लेना जो ऐसे गोल से होते हैं या ऐसे होते हैं, इस तरह के डिज़ाइन लेना जो ऐसे लंबे से होते हैं, ये देखने में अच्छे लगते हैं। और यहाँ पे आप देखोगे जिसके ऊपर ये प्रो लिखा होगा वो पेड होगा, आप उसको यूज़ नहीं कर सकते। तो एग्जाम्पल के लिए मैं ये वाला यूज़ कर लेता हूँ, ये मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है। और यहाँ पे मैं कर लेता हूँ टाइम पास और न्यूज़, ये मैंने कर दिया, ठीक है। इसके बाद सिंपली इसको मैं ऐसे कर देता हूँ और ये है तो बहुत सिंपल सा, लेकिन कोई सिंपल अच्छा लग रहा है। इसी को हम इसमें एडजस्ट कर लेते हैं जैसे, ऐसे, ठीक है। ये मैंने यहाँ पे एडजस्ट कर दिया। आप अपने हिसाब से कोई भी लोगो चुन सकते हो। मैंने थोड़ा सा सिंपल सा यहाँ पे बना दिया और ये कुछ ज़्यादा ही सिंपल हो गया भाई। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं यहाँ पे टेक्स्ट पे आ जाता हूँ और यहाँ पे मैं लिखता हूँ टाइम पास, ठीक है। ये मैंने लिखा, इसको जो मर्जी कलर दे सकता हूँ मैं। इसके बाद सिंपली मैं क्या करता हूँ, एक एलिमेंट लेते हैं यहाँ से और एक शेप ले लेते हैं। जैसे कि मैंने ये शेप ले ली और यहाँ पे इसको मैंने ऐसे कर दिया, ठीक है, ऐसे कर दिया और इसको मैं यहाँ पे नीचे लगा देता हूँ ऐसे, ठीक है, यहाँ पे कर देते हैं ऐसे, ठीक है। आपकी क्रिएटिविटी है, आप कुछ भी कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने इसको ऐसे कर दिया और यहाँ पे टेक्स्ट लिया। अब ये जो सेक्शन है मैं इसको यहाँ से रेड कर देता हूँ, ठीक है, ये मैंने रेड कर दिया। इसके ऊपर मैं यहाँ पे लेता हूँ और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ न्यूज़, ठीक है। इसको हम थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं ताकि हम इसको और अच्छे से बना पाएँ। इस टेक्स्ट को मैं यहाँ पे यहाँ पे कर देता हूँ ऐसे, ठीक है, ये मैंने कर दिया। अब यहाँ पे हमारे पास ये ऑप्शन है, हम यहाँ पे लेटर स्पेसिंग करेंगे ऐसे और इसको हम कर देंगे ऐसे, इसके इक्वल सा, ठीक है, ये कर दिया। अब जो अंदर का टेक्स्ट है मैं इसको सेलेक्ट करूँगा, ए के बटन पे क्लिक करूँगा, इसको वाइट कर देता हूँ और अच्छा इफेक्ट देने के लिए इफेक्ट पे आऊँगा और यहाँ पे ये वाला इफेक्ट लगा के इसको डार्क कर दूंगा ताकि न्यूज़ पूरा हाईलाइट हो गया। देखे, इतना करने के बाद ये यहाँ पे लग जाएगा। आप इसको सेलेक्ट करो, अपने हिसाब से बड़ा छोटा कर सकते हो, तो मैं इसको इतना बड़ा कर लेता हूँ, ठीक है। ये करने के बाद SHARE के बटन पे क्लिक करेंगे, डाउनलोड पे क्लिक करेंगे, पीएनजी रहने देंगे और डाउनलोड कर लेंगे। इसके बाद आपको एक वेबसाइट के ऊपर आना है जिसका नाम है रिमूव, ठीक है, रिमूव डॉट बी जी। आपको ये वेबसाइट को ओपन करना है। ओपन करने के बाद जो आपका लोगो है उसको यहाँ पे अपलोड करना है, ठीक है। जैसे कि हमारा ये लोगो था, मैं इसको डायरेक्टली यहाँ पे अपलोड कर दूंगा, ठीक है। अपलोड करने के बाद ये क्या करेगा, इसके बैकग्राउंड को ट्रांसपेरेंट कर देगा। सिंपली आपको इसे फिर डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। इतना करने के बाद आपको क्या करना है, अपने ब्लॉग पे वापस आना है, कस्टमाइज़ के बटन पे क्लिक करना है। कस्टमाइज़ के बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे साइट आइडेंटिटी का ऑप्शन आएगा और यहाँ पे आपके पास आएगा हाइड साइट टाइटल। आपको इस पर क्लिक करना है तो ये यहाँ से हट जाएगा। इसके बाद सेलेक्ट लोगो पे क्लिक करना है, सेलेक्ट फाइल, और जो लोगो अभी आपने ट्रांसपेरेंट वाला डाउनलोड किया है उसको यहाँ पे अपलोड कर देना है। अपलोड करने के बाद सेलेक्ट के बटन पे क्लिक करना है और जितनी जगह में आपका लोगो आ रहा है आपको उतना सेलेक्ट कर लेना है, बाकी क्रॉप कर देना है, ठीक है। जैसे ही आप करोगे हमारा लोगो यहाँ पे अपलोड हो जाएगा, आप पब्लिश कर देंगे। अब यहाँ पे देखो भाई एक चीज़ हो गई, लोगो दिख नहीं रहा, क्यों? क्योंकि पीछे का कलर डार्क है। तो मैं यहाँ पे कलर्स पे आता हूँ और यहाँ पे मैं आऊँगा प्राइमरी नेविगेशन पे। प्राइमरी नेविगेशन पे आने के बाद जो ये कलर है मैं इसको वाइट कर दूंगा। अब लोगो प्रॉपर दिख रहा है, ठीक है। आप अपने हिसाब से कलर्स को चूज़ कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे दो तीन चीज़ें और हैं, ये होवर कलर और करंट कलर, ये सब अभी हम ऐसे ही रहने देते हैं, इनको हम बाद में अपनी आवश्यकता अनुसार चेंज कर लेंगे। इसके बाद हमें क्या करना है, इतना हो गया, हम यहाँ पे कलर्स पे आते हैं और इसको चलो ऐसे ही रहने देते हैं फ़िलहाल के लिए। बैक आ जाते हैं और यहाँ पे हमारे पास और बहुत सारे ऑप्शंस हैं, जैसे लेआउट का है, प्राइमरी नेविगेशन है, इसमें हम नेविगेशन विड्थ को कंटेंट कर देंगे, ठीक है, ये कर दिया। इसके बाद हम बैक जाएंगे, फुटर में आएंगे, फुटर में भी नेविगेशन जो विड्थ है इसको फुटर विड्थ को कंटेंट कर देंगे। इतना कर दिया। इसके बाद हम पब्लिश करेंगे। हमारी जो वेबसाइट की बेसिक सेटिंग है फ़िलहाल के लिए हो गई। अब हमें क्या करना है, इस पे कैटेगरीज को ऐड करना है। अब कैटेगरीज क्या होती हैं, जैसे मेरा स्टॉक मार्केट पे ब्लॉग है, स्टॉक मार्केट में स्टॉक मार्केट का बेसिक कैसे सीखें, ऑप्शन ट्रेडिंग क्या होती है, सब कैटेगरीज हैं। इस पर कोई क्लिक करेगा वो कैटेगरी खुल जाएगी। ऐसे ही आप जिस टॉपिक पे ब्लॉग बनाओगे, जैसे पॉलिटिक्स पे बनाया तो बीजेपी से रिलेटेड या दिल्ली गवर्नमेंट से रिलेटेड, मतलब अलग अलग कैटेगरीज होती हैं पॉलिटिक्स में, तो उनकी आप कैटेगरीज डिवाइड करोगे। जो भी आपका ब्लॉग होगा उससे रिलेटेड कैटेगरीज होंगी। वो बनाते कैसे हैं, पोस्ट पे आना है और कैटेगरीज पे आना है। अब यहाँ पे सपोज करो मैं डालना चाहता हूँ बॉलीवुड की, तो मैंने यहाँ पे लिया बॉलीवुड, इसी को यहाँ पे कॉपी कर देंगे। डिस्क्रिप्शन में लिखेंगे कि भाई जो हम ये कैटेगरी बना रहे हैं इसमें क्या-क्या चीज़ें डालेंगे, एक दो लाइन लिख देंगे, जैसे इस कैटेगरी में आपको बॉलीवुड की सारी लेटेस्ट जानकारी पढ़ने को मिलेंगी, इस तरह की चीज़ें। उसके बाद सिंपली ऐड न्यू कैटेगरी पे क्लिक कर देंगे। मैं नहीं लिख रहा हूँ जल्दी के लिए, लेकिन आपको ये सारी चीज़ें टाइप करनी है। अब जैसे कि मैं हॉलीवुड की डालूंगा, ठीक है, एक कैटेगरी मैंने हॉलीवुड की बना ली और यहाँ पे फिर लिखना है कि इसमें क्या-क्या मिलेगा, ठीक है। एक मैं डालूंगा वेब सीरीज़ की, ठीक है, एक मैं इसकी बना लेता हूँ, तो इसके बाद ये गलती से हो गया मुझसे। इसके बाद हम यहाँ पे डालेंगे और लिखेंगे इसके बारे में। ऐसे करके जितनी मर्जी कैटेगरीज ऐड कर सकते हो। उसके बाद अगर आप अभी देखोगे अपने ब्लॉग पे आके, आपको एक भी कैटेगरी नज़र नहीं आएगी। मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे कि मैं अपने ब्लॉग पे राइट क्लिक करता हूँ इसको ओपन करने के लिए, तो आप देखोगे एक भी कैटेगरी नहीं दिख रही, हमने तो तीन तीन ऐड कर ली। तो वो दिखाने के लिए अपीयरेंस पे आना है, मेन्यूज़ पे आना है। यहाँ पे मेन्यू नेम में हम करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे प्राइमरी मेन्यू आपको लिखना है। इसके बाद प्राइमरी मेन्यू को सेलेक्ट करना है, क्रिएट मेन्यू पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, कस्टम लिंक पे आना है। अपने ब्लॉग का पूरा एड्रेस कॉपी करो और यहाँ पे यूआरएल में पेस्ट कर दो, ठीक है। लिंक में आपको यहाँ पे लिखना है होम और ऐड टू मेन्यू कर देना है। इतना हो गया। इसके बाद कैटेगरीज पे आना है, व्यू ऑल पे जो भी कैटेगरी आपने डाली है उनको सेलेक्ट करना है, ऐड टू मेन्यू करके सेव कर देना है। जैसे ही आप ये करते हैं, हम रिफ्रेश करेंगे तो आप देखोगे यहाँ पे कैटेगरीज आ चुकी हैं, लेकिन हमें दिख नहीं रही। तो उसके लिए हमें कलर्स को सेट करना पड़ेगा। जैसे कि मैंने आपको बोला था कलर्स को हम अपने हिसाब से सेट कर लेंगे। हम यहाँ पे कलर्स पे आएंगे, कलर्स पे आके हम यहाँ प्राइमरी नेविगेशन पे आते हैं। तो नेविगेशन टेक्स्ट का यहाँ पे जो ऑप्शन है, ठीक है, हम इनको क्या करेंगे, ब्लैक कर देंगे। ये देखो यहाँ पे ये मैंने इनको ब्लैक कर दिया तीनों को, तो आप देखोगे ये यहाँ पे हो चुके हैं। अब देखो यहाँ पे जो बैकग्राउंड कलर है ये वाले दो, इनको भी थोड़ा सा लाइट करेंगे ताकि ये दिखे। जब इन पे कर्सर लेके जाएं तो हम कुछ लाइट कर देते हैं, जैसे कि ये वाला कर देते हैं। इसी की कोडिंग को हम कॉपी कर लेंगे, सेम सेम चीज़ें करेंगे।
अलग अलग नहीं करेंगे, कॉपी कर लिया। अब देखो थोड़ा सा लाइट हो गया। कलर्स आप अपने हिसाब से चूज़ कर सकते हो, कोई भी इसमें लंबी चौड़ी बात नहीं है, आपके ऊपर डिपेंड करता है। सिंपली आप इसको पेस्ट कर दें, ठीक है। पेस्ट करने के बाद हम यहाँ पे इसको बंद कर देंगे। इतना काम हो गया। अब हमें क्या करना है, वापस आएंगे अपने डैशबोर्ड पे और यहाँ पे हम क्या करेंगे, पेजेस पे आके ऑल पेजेस पे आ जाते हैं। यहाँ पे जो पहले से पेज होगा इसको सेलेक्ट करो और इसके बाद सिंपली इसको मूव टू ट्रैश करके अप्लाई कर दो, ये डिलीट हो जाएगा। ऐड न्यू पेज पे क्लिक करना है। यहाँ पे एक पेज बनाना है आपको अबाउट अस, ठीक है। अबाउट अस पेज किस लिए होता है, यहाँ पे टाइप करना है आपको अपने बारे में। सबसे पहले लिखना है अपने बारे में, आप कौन हो, आपने ब्लॉग क्यों बनाया, इस ब्लॉग पे आप क्या क्या चीज़ें शेयर करोगे। आपको एग्जाम्पल दिखा देता हूँ, जैसे मैंने अबाउट अस लिखा हुआ है अपने बारे में कि मैंने ब्लॉग क्यों बनाया, इस पर आपको क्या क्या सीखने को मिलेगा, ठीक है। और मैंने अपने बारे में भी सारी चीज़ें लिखी, मैं कितना पढ़ा लिखा हूँ, वो सारी चीज़ें लिखी। आप ये ब्लॉग देखकर ये जान सकते हो अबाउट अस कैसे लिखना है, मतलब कि आप अपने बारे में और अपना ये ब्लॉग शुरू करने का क्या उद्देश्य है, आपकी क्या क्वालिफिकेशन है, वो सारी चीज़ें यहाँ पे लिखोगे। लिखने के बाद सिंपली आपको पब्लिश करना है, ये आपके ब्लॉग पे आ जाएगा ये वाला पेज। उसके बाद हम बैक करेंगे, ठीक है। बैक करने के बाद हम क्या करेंगे, प्लगिंग में आते हैं, ऐड न्यू प्लगिंग पे आते हैं। जैसा कि मैंने बोला था ये हमारी सहूलियत के लिए होती है, तो हमें एक कुछ ऐसा चाहिए, मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे कि अगर किसी का कोई सवाल हो, ठीक है, और वो हमसे कांटेक्ट करना चाहता है, तो वो हमसे यहाँ पे फॉर्म की मदद से कांटेक्ट कर सके। अब ये फॉर्म बनाना कोडिंग से हर किसी के बस की बात नहीं है, तो हम यहाँ पे बनी बनाई फॉर्म को यूज़ करेंगे। हम यहाँ पे सर्च करेंगे कॉन्टैक्ट फॉर्म सेवन, ठीक है, ये हम सर्च करेंगे कॉन्टैक्ट फॉर्म सेवन। जैसे ही हमने ये सर्च किया हमारे पास बहुत सारी प्लगिंग्स आएंगी। अब देखना वर्डप्रेस का क्या जादू है, कोई एक्स्ट्रा नॉलेज की ज़रूरत नहीं है, जस्ट चीज़ को सर्च करो, इंस्टॉल करो, काम हो जाता है। ये वाली प्लगिंग आएगी, आपको इसे इंस्टॉल करना है और आप देख सकते हो एक करोड़ से ज़्यादा लोगों ने इसको इंस्टॉल किया हुआ है। टेन मिलियन मतलब वन मिलियन दस लाख होता है, तो टेन मिलियन कितने हो गए, एक करोड़। इसको एक्टिवेट किया, एक्टिवेट करके हम क्या करेंगे, हम बैक डैशबोर्ड पे आ जाएंगे। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा कॉन्टैक्ट का और कॉन्टैक्ट फॉर्म्स पे आ जाएंगे। यहाँ पे कोड मिलेगा, इसको कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद हम आएंगे पेजेस पे और ऐड न्यू पे, और यहाँ पे हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे लिखेंगे कॉन्टैक्ट अस, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे आप कोई लाइन लिख सकते हो, जैसे हमने लिखी हुई है कि आप हमसे कुछ पूछना चाहते हो या कोई वो करना चाहते हो, आप इसको पढ़ लेना। इसके हिसाब से अपनी एक लाइन लिख देनी है और वो लिखने के बाद प्लस के बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको क्या करना है, search short code. Short code search करोगे, यहाँ पे उस कोड को पेस्ट कर देना है और उसके बाद सिंपली पब्लिश कर देना है, आपका फॉर्म लग जाएगा। इतना काम हो जाएगा। इसके बाद हम बैक आ जाते हैं। अब हमें क्या करना है, आपको एक चीज़ समझनी है, ये जो यहाँ पे आ रहा है इसको वेबसाइट में वेजेट बोला जाता है। ये वन टू थ्री ये जो चीज़ें आ रही हैं। अब देखो अगर हम अपीयरेंस में जाते हैं वेजेट्स में, तो वेजेट्स कुछ इस तरीके से दिख रहे हैं जो कि काफ़ी मुश्किल होता है मेरे लिए समझने में। तो हम इसको थोड़ा सा आसान करेंगे, प्लगिंग्स पे जाकर ऐड न्यू पे क्लिक करेंगे एक क्लासिक वेजेट नाम से प्लगिंग होती है जो इसकी लुक को बहुत ईजी कर देती है। ये यहाँ पे दिख जाएगी आपको, नहीं दिखती है तो आप सर्च कर सकते हो। 20 लाख से ज़्यादा लोग इसको यूज़ कर रहे हैं। तो सिंपली हम इस पर क्लिक करेंगे और ये इंस्टॉल होनी शुरू हो जाएगी। तो कुछ क्षणों के लिए हमें वेट करना पड़ेगा जब तक के लिए इंस्टॉल हो रही है। उसके बाद सिंपली आपको इसे एक्टिवेट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप एक्टिवेट पे क्लिक करोगे उसके बाद जब आप अपने ब्लॉग पे विजिट करोगे ना तो आप जादू देखोगे कितनी जल्दी एक लुक चेंज हो जाएगी ब्लॉग की। अब ये एक्टिवेट हो रही है, जब तक चलो हम बाकी के काम निपटा लेते हैं। हमें क्या करना है, अपीयरेंस पे एक्टिवेट भी हो गई, अपीयरेंस पे आना है और अपीयरेंस पे आने के बाद मेन्यूज़ पे आना है, ठीक है। अब हमने एक मेन्यू बनाया हुआ था, एक और मेन्यू बनाना है। हम इसको नाम देंगे पेजेस का, हम पेजेस लिख देंगे यहाँ पे और क्रिएट मेन्यू पे क्लिक करेंगे। इसके बाद हम यहाँ पे पेजेस पे व्यू ऑल करेंगे। ये दो पेजेस जो हमने बनाए हैं इनको ऐड टू मेन्यू कर देंगे, सेव के बटन पे क्लिक करेंगे। अब इनको दिखाना कहाँ है, जैसे हमने नीचे दिखाया हुआ है अपने ब्लॉग पे, अगर आप देखोगे यहाँ पे, तो हम यहाँ पे पेजेस दिखाएंगे, ठीक है। ये दिखाने के लिए क्या करना है, अपीयरेंस में आना है, वेजेट्स पे आ जाना है और यहाँ पे आपको देखो एक चीज़ और करनी है यहाँ पे साथ के साथ, जैसे कि हमारा जो ब्लॉग है उस पर ये फालतू के दो चीज़ें आ रही हैं, इनको हटाना है हमें, ठीक है। तो ये जो आ रहा है यहाँ पे ब्लॉक, इसको डिलीट करो, इस एरो पे क्लिक करके इसको डिलीट करो, ये दो चीज़ें चली गई। अब यहाँ पे एक चीज़ आएगी नेविगेशन बार, इसको हमें ड्रैग करके फुटर बार में लेके जाना है और यहाँ पे सेलेक्ट मेन्यू में पेजेस को सेलेक्ट करके सेव करके डन कर देना है। रिफ्रेश करेंगे तो आप देखोगे यहाँ पे हमारे पेजेस आ चुके हैं। अब देखो हम इसका कलर भी थोड़ा सा चेंज कर देते हैं फुटर का। कस्टमाइजेशन में जाएंगे, कलर्स पे आएंगे और यहाँ पे हम आ जाते हैं फुटर में, नीचे फुटर बार में। इसका अगर आप बैकग्राउंड देखोगे तो हम इसको वाइट कर देते हैं, हमारी या जो भी देना चाहो यार आप वो कर सकते हो। और बैकग्राउंड वाइट हो गया, टेक्स्ट यहाँ पे हमारा सही आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद हम इसे पब्लिश कर देंगे। इसके बाद सिंपली इतना हो गया। अब हमें क्या करना है, एक आध प्लगिंग और इंस्टॉल करनी है, वो मैं आपको बता देता हूँ। ऐड न्यू प्लगिंग पे क्लिक करना है। ऐड न्यू प्लगिंग पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सर्च करना है रीसेंट, ठीक है, पोस्ट्स विद थंबनेल्स, आपको ये लिखना है। ये लिखने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे वेट करना है। वेट करने के बाद आपके सामने बहुत सारी प्लगिंग्स खुलेंगी। आपको कौन सी प्लगिंग सेलेक्ट करनी है, ये वाली, ठीक है। इसका ये नाम देख लो किसने बनाई है इसको, इसको आपको इंस्टॉल करना है। बेसिकली ये प्लगिंग करेगी क्या, जो भी हम Article डालेंगे उनको यहाँ पे राइट साइड में दिखा देगी, ठीक है। जैसे कि हमने तो यहाँ पे दिखाई हुई है ऐसे, लेकिन इसमें फ़ोटो भी दिखेगी साथ में जो भी हम Article डालेंगे। सिंपली इसको एक्टिवेट कर लेना है। एक्टिवेट करने के बाद अपीयरेंस में वेजेट्स में आ जाना है और यहाँ आने के बाद आपको मिलेगा रीसेंट पोस्ट विद थंबनेल्स। इसको ड्रैग करना है और राइट साइड बार में यहाँ नीचे लाके छोड़ देना है। और यहाँ पे आप कुछ भी लिख सकते हो, ट्रेंडिंग पोस्ट, लेटेस्ट पोस्ट, कितनी दिखाना चाहते हो, मैं यहाँ पे 10 कर देता हूँ, ठीक है। उसके बाद सिंपल नीचे आ जाएंगे, नीचे आने के बाद इसको सेव करके यहाँ पे डन कर देना है, ठीक है। इतना हो गया। इसके बाद एक दो प्लगइन्स और हैं जो हमें इंस्टॉल करनी है, वो भी मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता देता हूँ। प्लगइन्स पे आना है, ऐड न्यू पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सर्च करना है रैंक मैथ के लिए। रैंक मैथ के लिए आप सर्च करोगे, ठीक है। इसके बाद सिंपली क्या करना है, रैंक मैथ जैसे ही हमने सर्च करी, ये वाली प्लगिंग है, इसको इंस्टॉल कर लेना है। बेसिकली ये प्लगिंग क्या करती है, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आप कुछ भी सर्च करते हो गूगल पे और कुछ भी लिखते हो तो आपके पास बहुत सारी वेबसाइट्स खुल जाती हैं, जो आपको पसंद होती है वो आप सेलेक्ट कर लेते हो। तो रैंक मैथ प्लगिंग क्या करती है, जो भी आप लिखोगे उन चीज़ों को वो गूगल में लाने में मदद करती है। वैसे हमें इस कोर्स में इसकी ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी हम कर लेते हैं एक्स्ट्रा बेनिफिट के लिए। जैसे ही हम इसे एक्टिवेट करेंगे तो इसको सेटअप करना बहुत आसान है, जस्ट हमें नेक्स्ट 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 करना होता है। तो कुछ देर के लिए यहाँ पे थोड़ा टाइम लग रहा है, हम थोड़ा वेट कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने रिफ्रेश किया, थोड़ा सा एरर आ गया था इंटरनेट की वजह से। अगर आपको भी आता है आप रिफ्रेश कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको लेफ्ट साइड में रैंक मैथ SEO का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है, स्किप नाउ पे क्लिक करना है और यहाँ पे एडवांस ही रहने देना है। यहाँ पे स्टार्ट विजार्ड पे क्लिक करके नीचे आ जाना है और यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू करके सेव एंड कंटिन्यू कर देना है। इसके बाद नीचे आना है, सेव एंड कंटिन्यू कर देना है। यहाँ पे नो फॉलो एक्सटर्नल लिंक्स को ऑन कर देना है। सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करके रिटर्न टू डैशबोर्ड हो जाना है। आपका यहाँ पे ये सारा काम हो जाएगा। तो यहाँ पे ज़्यादा कुछ करने की नीड नहीं है। अब हमें क्या करना है, हमें एक और प्लगिंग इंस्टॉल करनी है। प्लगिंग्स पे आएंगे, ऐड न्यू पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम एक प्लगिंग को यूज़ करेंगे जिसका नाम है साइट किट। इसको भी यूज़ करना बहुत ईजी है, गूगल की खुद की प्लगिंग है। आप जैसे ही साइट किट लिखोगे यहाँ पे आपके सामने शो हो जाएगी। अभी आ गई थी तो यहाँ पे मैं इंस्टॉल पे क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद सिंपली हम क्या करेंगे, अब ये प्लगिंग करती क्या है बेसिकली मैं थोड़ा सा ओवरव्यू दे देता हूँ, वैसे जानने की ज़रूरत नहीं है। देखो हमारा जो कोई भी गूगल में कुछ लिखता है, मैंने बोला था ना कि गूगल में कोई लिखेगा तो उससे क्या होगा, जैसे ही गूगल में कुछ लिखा तो लोगों के ब्लॉग दिखते हैं, इसको एक्टिवेट कर देते हैं। तो वो SEO की मदद से होता है। SEO एक बहुत बड़ा चैप्टर है Blogging के अंदर, तो हम SEO कर ही नहीं रहे हैं। बस हमें क्या करना है, इस प्लगिंग का यूज़ है जिसकी मदद से हमारे जो ब्लॉग हैं हम गूगल को बता देंगे कि भाई हमने ब्लॉग बनाया है, तो गूगल उसे क्या करेगा, गूगल में दिखाने लग जाएगा। कोई सर्च करेगा तो लोगों को दिखेगा वो चीज़ें। उसके लिए हम इसको सिर्फ यूज़ कर रहे हैं, अदरवाइज़ हमारा इस कोर्स में इसका यूज़ नहीं है। तो सिंपली हम क्या करेंगे, इसमें कुछ एरर्स आ रहे हैं तो हम दोबारा से रिफ्रेश कर लेते हैं और इसका भी सेटअप बहुत ईजी है, हमें जस्ट नेक्स्ट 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 करना होता है और हमारा काम यहाँ पे हो जाता है। तो कुछ देर के लिए मैं यहाँ पे वेट कर लेता हूँ जब तक ये एक्टिवेट हो रही है। तो गाइज़ यहाँ पे आपके पास गूगल साइट किट का ऑप्शन आ जाएगा, आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इन दोनों ऑप्शंस को सेलेक्ट करके साइन इन विद गूगल पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक पे क्लिक करोगे आपका यहाँ पे ईमेल आईडी शो होगी, आपको उस ईमेल आईडी को सेलेक्ट करना है, कंटिन्यू के बटन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे कुछ क्षणों के लिए वेट करना है और यहाँ पे आपके पास सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा, आप उन चीज़ों को सेलेक्ट कर दें, नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करें, नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करें, नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करके नेक्स्ट कर दें। इतना करने के बाद आपको यहाँ पे थोड़ा सा वेट करना है। वेट करने के बाद अब ऑलरेडी मैंने पहले किया हुआ था, जस्ट मैं आपके लिए कर रहा हूँ तो मेरे पास थोड़े से अलग ऑप्शन आ रहे हैं। आपके पास इस तरह का ऑप्शन आ रहा होगा तो आपको क्रिएट अकाउंट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी को सेलेक्ट करना है। यहाँ पे आपसे कुछ चीज़ें सेलेक्ट करने के लिए बोला जाएगा, उन चीज़ों को आपको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे ही आप सेलेक्ट करेंगे कुछ सेकंड्स के लिए यहाँ पे रिफ्रेश होगा आपका ये पेज, उसके बाद एक अलग पेज पे आ जाएगा। आपको यहाँ पे जस्ट दो तीन चीज़ों को सेलेक्ट करना है और आपका काम ख़त्म हो जाएगा। तो हम यहाँ पे वेट कर लेते हैं। यहाँ पे आपको यूनाइटेड किंगडम की वजह जहाँ पर भी आप रहते हो, यानी जिस कंट्री से आप हो, आपको वो सेलेक्ट कर लेना है। एक्सेप्ट करना है इनकी टर्म्स एंड कंडीशन को, इनको भी एक्सेप्ट करना है। नीचे आना है, यहाँ पे एक और एक्सेप्टेंस का आपके पास आएगा, यहाँ पे इसको भी एक्सेप्ट करके बिल्कुल लास्ट में आके एक्सेप्ट कर लेना है। यहाँ पे सक्सेस लिखा हुआ आना चाहिए, ये आ जाएगा। गो टू माई डैशबोर्ड पे क्लिक करना है। अब आपका जो काम है अपने ब्लॉग का वो सारा ख़त्म हो चुका है, ठीक है। आपका ब्लॉग देखने में काफ़ी पहले से सही लग रहा है। आप चाहो तो कलर्स वगैरह भाई अपने हिसाब से दे सकते हो, अदरवाइज सिंपल ब्लॉग काफ़ी खूबसूरत लगते हैं क्योंकि जल्दी भी खुल जाते हैं, ठीक है। बाकी मैं आगे और भी वीडियोज़ लाता रहूँगा कि और ज़्यादा कितना अच्छे से ब्लॉग को डिज़ाइन कर सकते हैं, लेकिन स्टार्टिंग के हिसाब से इतनी सारी चीज़ें सही है। अब हम आगे चलते हैं अपने इस कोर्स में और बहुत सारी चीज़ों को सीखते हैं। तो गाइज ब्लॉग भी बन गया, अब बारी आती है हमें अपने ब्लॉग पे लिखना क्या है। तो इसके लिए आपका माइंड, देखो आपके माइंड में अभी तो होगा भाई मैंने इस टॉपिक पे ब्लॉग बनाया है तो मैं कुछ भी लिख दूंगा, अभी तो मेरे माइंड में टॉपिक है, लेकिन एक टाइम ऐसा आएगा आपको ये नहीं समझ आएगा कि भाई मैं क्या डालूं इस चीज़ के ऊपर। तो उसके लिए आपको थोड़ी सी रिसर्च करनी पड़ेगी। तो वो मैं आपको बताता हूँ कि आपको अपने ब्लॉग के लिए टॉपिक्स को कैसे ढूंढना है, कैसे आपको अपने ब्लॉग के लिए कॉन्टेंट लिखना है कि मैं अपने ब्लॉग पर क्या लिखूँ जो लोग पढ़ें, लोग क्या पढ़ना चाहते हैं ये कैसे पता लगाऊँ, वो मैं आपको अब प्रैक्टिकली बताता हूँ। इस पार्ट को ध्यान से देखना। तो दोस्तों अगर आपको कंटेंट ढूंढना है कि भाई मुझे किस किस टॉपिक पे ब्लॉग लिखना चाहिए, ये चीज़ आपके साथ होगी जब आप Blogging करोगे कि भाई मुझे टॉपिक समझ नहीं आ रहा किस चीज़ पे लिखूं, लोग क्या पढ़ना चाहते हैं। तो सबसे पहला तरीका है आप जो भी लिखना चाहते हो, जो भी आपने टॉपिक सेलेक्ट किया उससे रिलेटेड आपको गूगल पे सर्च करना है। तो जैसे कि फॉर एग्जाम्पल स्पोर्ट्स का ले लेते हैं, तो मैं यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ स्पोर्ट न्यूज़ इन हिंदी, ठीक है, और यहाँ पे मैं लिखूँगा स्पोर्ट न्यूज़ इन हिंदी, ठीक है, या फिर जो भी आपकी लैंग्वेज है। तो आपके पास बहुत सारी वेबसाइट्स खुल जाएंगी, आप इन पे जाओ और देखो ये क्या-क्या डाल रहे हैं, आपको आइडिया हो जाएगा कि मैं क्या डाल सकता हूँ फिलहाल। दूसरी चीज़ क्या है, आपको क्या करना है, आपको फेसबुक पे आना है। फेसबुक पे आने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है जो भी आप ग्रुप जो भी आप चीज़ें, जिस चीज़ पे आपने ब्लॉग बनाया है, तो जैसे कि मैं क्रिकेट सर्च करता हूँ, ठीक है, तो मैंने यहाँ पे क्रिकेट सर्च किया, तो क्रिकेट से रिलेटेड मुझे यहाँ पे देखना है कौन-कौन से पेजेस हैं, तो यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा पेजेस का, ठीक है। तो यहाँ पे जो भी आपके ब्लॉग का टॉपिक है आप उससे रिलेटेड पेजेस को, ग्रुप्स को ढूंढो, उनको फॉलो कर लो, वहाँ से आपको जानकारी मिल जाएगी कि अच्छा ये चीज़ें चल रही हैं, इस तरह का कंटेंट होता है। तो आप यहाँ से भी कंटेंट आइडिया ले सकते हो, फेसबुक से, यूट्यूब चैनल से जो आपकी कैटेगरी से रिलेटेड हो, इंस्टाग्राम पे पेजेस हो आपकी कैटेगरी से रिलेटेड, वहाँ से भी आप आइडियाज़ ले सकते हो। इसके अलावा मैं आपको तीसरी जगह भी बताता हूँ। तीसरी जगह होती है, ठीक है, आपको क्या करना है, गूगल पे आना है और गूगल पे आपको लिखना है गूगल ट्रेंड्स, ठीक है। गूगल खोला और यहाँ पे आपको लिखना है ट्रेंड्स, ठीक है। आपने यहाँ पे लिखा ट्रेंड्स गूगल और यहाँ पे पहली वेबसाइट है, खुल जाएगी। यहाँ पे आपको क्या करना है, ट्रेंडिंग नाउ के बटन पे क्लिक करना है और ट्रेंडिंग नाउ के बटन पे क्लिक करके यहाँ पे आपको वो चीज़ें सारी मिल जाएंगी जो इस टाइम पे ट्रेंडिंग में चल रही हैं। आपको जस्ट यहाँ पे क्या करना है, आपके टॉपिक से रिलेटेड जो चीज़ होगी आपको वो टॉपिक उठाना है, ठीक है, और उसको गूगल पे सर्च करना है, या फिर आप सीधा यहाँ पे क्लिक करोगे। यहाँ पे क्लिक करते ही अगर ये आपका टॉपिक है, आपके ब्लॉग से रिलेटेड है, अपने ब्लॉग से अनरिलेटेड काम कुछ नहीं करना। यहाँ पे वेबसाइट्स होंगी कि इस टॉपिक से रिलेटेड क्या-क्या चीज़ें चल रही हैं, आप इन आर्टिकल्स को पढ़ो और अपने ब्लॉग पे डाल दो, ठीक है। एक तरीका ये होता है। इसके अलावा एक और तरीका होता है, आप सिंपली अपने मोबाइल पे आओ, ठीक है, ये भी मैं आपको बता देता हूँ, ये भी काफ़ी बेहतरीन तरीका है। मोबाइल पे आने के बाद आपको क्या करना है, आपके मोबाइल में एक ऐप होगी गूगल की, आपको इसको ओपन करना है और यहाँ पे सर्च करना है अपने ब्लॉग के टॉपिक से रिलेटेड। एक बार, दो बार, दिन में दस बार, बीस बार, पचास बार सर्च करना है जो भी आपके ब्लॉग का टॉपिक है उससे रिलेटेड आपको न्यूज़ पढ़नी है। उससे क्या होगा, जब भी फिर आप इस गूगल ऐप को खोलोगे आपको आपके ब्लॉग टॉपिक से रिलेटेड यहाँ पे लोग आज के टाइम पे क्या-क्या पढ़ने में इंटरेस्टेड हैं वो सारी न्यूज़ आपको यहाँ पे दिखेंगी। आप यहाँ से आइडिया लेना और अपने ब्लॉग पे डालना। तो ये सारे तरीके होते हैं जिनसे आप ये पता लगा सकते हो कि मुझे अपने ब्लॉग पे क्या डालना चाहिए। हमारे इस कोर्स का मेन कंसेप्ट क्या है, आप अपने ब्लॉग पे ऐसे टॉपिक डालो जो आज के टाइम पे ट्रेंड में चल रहे हैं आपके ब्लॉग टॉपिक से रिलेटेड। जो भी आपने टॉपिक सेलेक्ट किया उससे रिलेटेड जो भी चीज़ें ट्रेंड में चल रही हैं ना, वो आपको अपने ब्लॉग पे डालनी है, जिससे आपका ब्लॉग जल्दी से जल्दी ज़्यादा लोगों तक पहुंचेगा। बाकी सारी चीज़ें मैं आपको आगे बता ही दूंगा। तो गाइज अब बारी आती है, आपको कंटेंट फाइंड करना आ गया कि मुझे ब्लॉग पे क्या लिखना है। अब बारी आती है भाई कि चलो ठीक है ये सब, लेकिन लिखेंगे कैसे, क्या तरीका रहेगा लिखने का, कैसे खूबसूरत Article लिखा जाता है जिसको लोग इंटरेस्ट से पढ़ें। देखो वैसे तो लिखना एक कला होती है जो मैं आपको नहीं सिखा सकता, लेकिन मैं तरीका जरूर बता सकता हूं कि आप उसे सीख कैसे सकते हो। एक दिन में आपको बहुत अच्छा लिखना नहीं आएगा, एक अच्छा राइटर बनने के लिए आपको अच्छा ज़्यादा पढ़ना भी पड़ेगा। जितना ज़्यादा पढ़ोगे उतना ही अच्छा लिख पाओगे। हो सकता है दो महीने चार महीने आप अच्छा नहीं लिख रहे, लेकिन लिखते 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 एक बहुत अच्छे राइटर आप बन जाओगे। ये मैं श्योरिटी देता हूं। पहले दिन से ही तो आप खूबसूरत नहीं लिखोगे, लेकिन दो चार महीने रोज का लिखते रहोगे तो आप एक बहुत अच्छे राइटर बन जाओगे, ठीक है। तो अब मैं आपको बताता हूं लिखने की कला कैसे लिखा जाता है और कैसे इस कला को निखारा जाता है।
तो दोस्तों Blog के लिए Article कैसे लिखते हैं ये मैं आपको एग्जाम्पल के साथ बताऊंगा। अगर मैं लिख के बताऊंगा तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी और जैसा कि मैंने आपको कहा कि मैं आपको लिखना नहीं सिखा सकता, लेकिन लिखने का तरीका बता सकता हूँ। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जब भी Blog पे Article लिखना है पोस्ट के ऊपर आना है और उसके ऊपर आने से पहले प्लगिंग में आ जाना है, ऐड न्यू प्लगिंग पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम एक क्लासिक एडिटर नाम से प्लगिंग इंस्टॉल कर लेंगे, जिससे हमारे Blog की लुक थोड़ी सी आसान हो जाती है। ठीक है, वैसे आपकी मर्जी है, आप चाहो तो जो अभी है उसको भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन मुझे पसंद है तो मैं इसे इंस्टॉल कर लेता हूँ। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा वेट करते हैं। वेट करने के बाद सिंपली इसे एक्टिवेट करेंगे, पोस्ट पे आएंगे और ये एक ही बार करनी थी, बार बार नहीं करनी। अब जब भी Article डालने होंगे पोस्ट पे आना है, ऐड न्यू पोस्ट पे क्लिक करना है। ठीक है, कुछ इस तरीके से आपके सामने पेज खुल जाएगा। अब यहाँ पे सबसे पहले टाइटल होता है और यहाँ पे हमें अपनी पोस्ट लिखनी होती है। टाइटल क्या होता है, जैसे कि ये मैंने Article लिखा हुआ है तो जो मेन हेडलाइन होगी हमारे Article की उसको टाइटल बोला जाता है। ठीक है, तो फॉर एग्जाम्पल आपको जिस भी टॉपिक पे Article लिखना है, आपका सबसे पहला प्रोसेस क्या होगा, आपको गूगल पे आना है। आपने कहीं पे देखा कि मैं इस टॉपिक पे Article लिखना चाहता हूँ, जैसे कि पिज़्ज़ा बनाने की रेसिपी, ठीक है, तो आप गूगल पे सर्च करोगे कि लोग क्या लिख के सर्च करते हैं, तो आप लिखोगे पिज़्ज़ा, ठीक है, यहाँ पे मैंने लिखा बनाने, ठीक है, तो की रेसिपी, ये लोग गूगल में लिख के सर्च कर रहे हैं इन हिंदी या कैसे, वो आपके ऊपर है, आप हिंदी में लिखना चाहते हो तो मैंने लिखा यहाँ पे फॉर एग्जांपल मैंने इस पे लिखा इन हिंदी, ठीक है, ये आ गया। तो बहुत सारे ऑप्शन है, आप इनमें से कोई भी चुन सकते हो जो आपको अच्छा लग रहा हो। तो मैंने ये ले लिया, हमारे पास टाइटल आ गया। अब टाइटल आप यहाँ पे लिख दोगे, है ना, और टाइटल में हमेशा ध्यान रखना है पहला जो अक्षर होगा वो कैपिटल होना चाहिए, जैसे मैंने लिखा हुआ है। तो आपके पास टाइटल आ जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, एक पहला पैराग्राफ लिखना होता है, जैसे कि मैंने ये लिखा हुआ है पहला पैराग्राफ, ये मैंने लिखा। तो आप पहले पैराग्राफ में क्या बताओगे, किस Article में क्या-क्या चीज़ें होने वाली हैं वो लिखोगे। लेकिन ये सब करने से पहले आपको क्या करना है, आपको जो भी आपका टॉपिक है आपको गूगल पे जाना है, सर्च करना है, पहली पाँच सात वेबसाइट्स को पढ़ना है, कॉपी पेन लेके बैठ जाना और देखना इन्होंने क्या-क्या पॉइंट्स को लिखा है, उन पॉइंट्स को लिख लेना। ठीक है, इतना समझ आया। चार पांच वेबसाइट्स को पढ़ोगे तो आपको पता लग जाएगा कि भाई इन्होंने ऐसा लिखा है तो मुझे ये लिखना है और ऐसे ऐसे पॉइंट्स को इंक्लूड करना है। कॉपी पेस्ट नहीं करना, जस्ट आपको आइडिया लेना है, पॉइंट्स को लिख लेना है। अब जो जो पॉइंट्स होंगे, आपने एक पहला पैराग्राफ लिख दिया, अपनी एक इमेज बनानी है। अब आप कहोगे राहुल भाई इमेज कैसे बनाते हैं, तो आपको गूगल पे आना है, ठीक है, ये यूट्यूब पे आना है, गूगल पे नहीं, यूट्यूब पे आ जाना है। और यूट्यूब पे आने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है। क्या सर्च करना है, ठीक है, ब्लॉग पोस्ट इमेज कैसे बनाएं, ठीक है, और यहाँ पे लिख देना है RAHULUPMANYU, ठीक है, ये लिख देना है। मैंने डिटेल में यहाँ पे बनाया, देखो ये वाली है कॉपीराइट फ्री Blog इमेजेस कैसे बनाएं, इस पे इकहत्तर हज़ार व्यूज़ हैं। आप इस वीडियो को देखना, इसमें मैंने डिटेल में बताया, ठीक है। फिर जब आप इमेज बना लोगे, एक अपना पहला पैराग्राफ लिख दोगे यहाँ पे, जैसे कि मैं लिख देता हूँ फर्स्ट पैराग्राफ, यहाँ पे आप अपना पहला पैराग्राफ लिख दोगे।
उसके बाद ऐड मीडिया पे क्लिक करोगे, जो फोटो आपने बनाई होगी अपने ब्लॉग के लिए उसको यहाँ से अपलोड कर लोगे। जैसे फॉर एग्जांपल हम सोच लेते हैं ये वाली फ़ोटो है, ठीक है। इसके बाद जो भी आपका टाइटल होगा उसको आपको यहाँ पे लिख देना है, यहाँ पे ऑल्ट टेक्स्ट में वो लिख देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे और कुछ नहीं करना, यहाँ पे नीचे आना है, सेंटर रहने देना है, इसको यहाँ पे लार्ज कर देना है और इंसर्ट कर देना है, ये यहाँ पे आ जाएगी। इसके बाद जब आपने दूसरों के Article पढ़े होंगे कि उन्होंने क्या-क्या पॉइंट्स किए हैं, तो जैसे कि हमने यहाँ पे हेडिंग डाली हुई है, ठीक है, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम यहाँ पे जैसे कि हमारी है पिज़्ज़ा, ठीक है, कैसे बनाएं, ठीक है, तो हमें कुछ हेडिंग देनी है, तो हम हेडिंग कैसे देंगे, यहाँ से ये जो पैराग्राफ है इस पर क्लिक करेंगे तो हमें हेडिंग वन को यूज़ नहीं करना, वन को छोड़ के हम जो मर्जी यूज़ कर सकते हैं। इसको सेलेक्ट करके बोल्ड कर देंगे, एंटर करेंगे, हम अपना यहाँ पे जो भी मैटर है वो लिखेंगे। कोई लिस्ट ऐड करनी है यहाँ से कर सकते हैं, नंबर लिस्ट यहाँ से कर सकते हैं, कोई मेन पॉइंट बताना है तो कोटेशन यूज़ कर सकते हैं, ये वाला जो कोटेशन है ये यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और कुछ हमें यूज़ करना है जैसे कि सेंटर, लेफ्ट अलाइनमेंट, ये सब चीज़ें कर सकते हैं। ऐसा करके आपको अपना एक पूरा Article लिख लेना है जैसे कि हमने लिखा हुआ है। जहाँ इमेजेस डालना चाहो वहाँ पे इमेज डाल सकते हो, ये आपका Article हो जाएगा। उसके बाद क्या करना है, जो आपका टाइटल होगा उसको कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद आपको लास्ट में फोकस कीवर्ड आ रहा होगा, यहाँ पे पेस्ट कर देना है। इसके बाद ये जो Article हमने लिखा है कौन सी कैटेगरी में आता है उसको सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे सेट फीचर्ड इमेज का ऑप्शन होगा, आपको जो आपने अभी अपने ब्लॉग में फोटो डाली है सबसे पहले उसको सेलेक्ट करके, ठीक है, और सेट फीचर्ड इमेज पे क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद सिंपली आपको इसे पब्लिश कर देना है, इतना सा काम करना है। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको आना है सर्च कंसोल के ऊपर, ठीक है, सर्च कंसोल पे आना है, स्टार्ट नाउ पे क्लिक करना है। स्टार्ट नाउ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको आना है साइट मैप के ऊपर। सबसे पहले आपका ब्लॉग आ जाएगा। साइट मैप पे आने के बाद आपको क्या करना है, अपने यहाँ पे डैशबोर्ड पे आना है। तो मैं इसको एक बार पब्लिश कर देता हूँ, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे हमें आना है, रैंक मैथ का ऑप्शन मिलेगा हमें यहाँ पे, तो हम वेट कर लेते हैं थोड़ा सा, ये प्रोसेसिंग ले रहा है। ये स्टेप एक बार करना है जो अभी मैं बता रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे हमें रैंक मैथ का जो हमारा ऑप्शन है इस पे आएंगे और रैंक मैथ के ऑप्शन पे साइट मैप सेटिंग पे आएंगे, ठीक है। यहाँ पे आने के बाद हमें यहाँ पे जस्ट कुछ सेकंड्स के लिए वेट करना है और हमें जस्ट एक कॉपी पेस्ट का काम करना है वन टाइम, बाकी का काम गूगल खुद संभाल लेगा। तो यहाँ पे मैं वेट कर लेता हूँ। नेट थोड़ा सा स्लो चल रहा है भाई, गर्मी की वजह से 24 घंटे नेट चलता है तो राउटर हैंग हो जाता है कहीं पर, तो वेट कर लेते हैं। तो दोस्तों ये यहाँ पे खुल चुका है। खुलने के बाद यहाँ पे जो आपका ब्लॉग का नाम लिखा रहा होगा, जो भी डॉट इन डॉट कॉम लिया है, स्लैश आ रहा होगा। उसके बाद जो भी चीज़ है इसको यहाँ से कॉपी करो, स्लैश के बाद का मैटर यहाँ पे आओ, साइट मैप सेक्शन में आके यहाँ पे पेस्ट कर दो, ठीक है। स्लैश नहीं लगाना, उसके बाद का इसको सबमिट कर दो, ये काम कर देना है। उसके बाद आप जब भी कोई Article डालोगे, ठीक है, आपको पोस्ट में आना है। जब भी कोई आप Article नया डालते हो ठीक है, आपको पोस्ट में आना है, व्यू वाला जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करोगे आपका Article खुल जाएगा। इस लिंक को कॉपी करना है, कॉपी करने के बाद ठीक है आपको यहाँ पे सर्च कंसोल में आना है और यहाँ पे इसको पेस्ट करना है, ठीक है, और यहाँ पे एंटर करना है, ठीक है। ये चेक करेगा क्या आपका ये गूगल में है या नहीं है, ये दिखाएगा। अगर नहीं है तो आपको रिक्वेस्ट इंडेक्सिंग पे क्लिक कर देना है, ये गूगल में इंडेक्स हो जाएगा। ज़्यादा डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है। अभी यहाँ पे आप देखोगे दो बार फोटो आ रही हैं, हम यहाँ पे कस्टमाइज़ पे क्लिक करेंगे। इस प्रॉब्लम को भी सॉल्व कर लेते हैं कि हमारी एक पोस्ट में दो बार फोटो आ रही हैं, तो एक सेटिंग होती है इसकी, वो मैं आपको बता देता हूँ। इतने ये खुल रहा है, थोड़ा सा नेट स्लो हो गया। मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा, अगर आपको और अच्छे से सीखना है Blog के लिए Article कैसे लिखते हैं, तो आप गूगल पे आओ और लिखो यूट्यूब पे Blog के लिए SEO फ्रेंडली Article कैसे लिखना सीखें, और यहाँ पे आप लिख देना Rahul Upmanyu, ठीक है। आप जैसे ही एंटर करोगे आपको देखो यहाँ पे ये वाला पोस्ट मिलेगा, चार लाख चार हज़ार इस पे व्यूज़ हैं। Blog के लिए SEO फ्रेंडली Article ऐसे लिखो, 45 मिनट का वीडियो है, आप इसे देख सकते हो, ठीक है। वो SEO के हिसाब से लिखना सिखाया है तो आप वो भी फॉलो कर सकते हो, अदरवाइज जो इस वीडियो में बताया वो तो है ही है। इसके बाद सिंपली ये चीज़ आ जाएगी, यहाँ पे लेआउट पे क्लिक करना है, लेआउट पे क्लिक करने के बाद Blog पे आना है, सिंगल पे आना है, पोस्ट पे आना है, डिस्प्ले फीचर्ड इमेज को बंद कर देना है और इसको पब्लिश कर देना है। यहाँ से आपकी जो दो बार फोटो आ रही थी वो सिंगल टाइम हो जाएगी, ठीक है। इतना सा काम करना है। तो गाइज अब आपको ये भी आ चुका है कि Article कैसे लिखते हैं, और ये चीज़ आपको आएगी जितना दूसरों के ब्लॉग्स को पढ़ोगे जो आपके टॉपिक से रिलेटेड होंगे उनसे आपको आइडिया होता जाएगा कि एक्चुअल में लिखना कैसे है। बाकी सारी चीज़ें मैंने आपको बताई दी। तो गाइज फाइनली आपको Blog के ऊपर Article लिखना भी आ गया। बात आती है राहुल भाई सब कुछ ठीक है, लेकिन आपने बोला था पैसा बनेगा। पैसा कैसे बनेगा? जब ज़्यादा लोग हमारे Blog पे आएंगे तब पैसा बनेगा, लेकिन पैसा लोगों के आने से थोड़ी बनेगा। बात तो हो रही थी एडवर्टाइजमेंट की कि जब एड्स लगेंगी तब पैसा बनेगा। तो उसके लिए आपको क्या करना है, आपको कम से कम अपने Blog पे एक महीने काम करना है। जब आपके Blog पे आपकी खुद की लिखी हुई 30 से 40 आर्टिकल्स हो जाते हैं, उसके बाद आपको अपने Blog को गूगल एडसेंस के लिए अप्लाई करना है। अप्लाई कैसे करना है वो वीडियो मैंने पूरा डिटेल में बनाया हुआ है, उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उस वीडियो को देखना। जब आप Blog बना लेते हो उसके एक डेढ़ महीने बाद उस वीडियो को देखकर आप गूगल एडसेंस के लिए अप्लाई कर सकते हो। अगर आपने सारी चीज़ों को सही किया है तो आपको गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिल जाएगा। एड्स कैसे लगाते हैं उसके भी वीडियो का लिंक मैं दे दूंगा, जिससे आपके Blog पे एड्स आ जाएंगी और आप पैसा कमाना स्टार्ट कर दोगे। लेकिन दिक्कत क्या आएगी यहाँ पे, अब जितने भी लोग Blogging कर रहे हैं उनकी प्रॉब्लम का बात करते हैं, और जो आपको प्रॉब्लम आ सकती है मैं उसकी प्रॉब्लम की बात करता हूँ कि लोग अगर Blog पे नहीं आएंगे तो भाई फिर तो हम पैसा कमा ही नहीं पाएंगे, एडसेंस फिर क्या करेगा। तो यहाँ पे मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ, देखो Blog पे लोगों को लाने का मतलब Blog पे ट्रैफिक लाने के बहुत सारे रास्ते होते हैं, लेकिन दो उनमें सबसे बेस्ट तरीके हैं। सबसे पहला तरीका होता है SEO का, ठीक है। अब जितने लोग नए हैं वो कहेंगे राहुल भाई इसके बारे में बताया तो है नहीं आपने SEO क्या होता है। तो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही कहा था उतना बताऊंगा जिससे आप पैसा कमा सको।
SEO क्या होता है ये हमें नहीं जानना, क्योंकि ये हमारे इस कोर्स का पार्ट ही नहीं है, ठीक है। जितने भी लोग अभी Blogging कर रहे हैं, ऐसा Blogging में होता है भाई कि अगर हम SEO के थ्रू गूगल से ट्रैफिक लाते हैं और गूगल की कोई अपडेट आती है तो उसमें क्या होता है, हमारे Blog का ट्रैफिक डाउन हो जाता है। और मैंने खुद के भी और भी बहुत सारे ब्लॉग्स का ट्रैफिक देखा है डाउन होते हुए। अगर हाल ही में हम बात करें, मैंने अभी तो अपने ब्लॉग्स नहीं दिखाए आज तक यूट्यूब पे कि हाँ जिनसे मैं पर्टिकुलर कमा रहा हूँ, लेकिन हम बात करें कि सतीश भाई है, उनका ताज़ा टाइम एक Blog है, उन्होंने वो बनाया, उसकी ओवरऑल अर्निंग सिर्फ पैंसठ डॉलर महीने की आ गई है। यानी जो बंदा एक लाख रुपए कमा रहे थे अपने Blog से, पैंसठ डॉलर पे आ गई है गूगल अपडेट की वजह से। तो जो SEO वाला मेथड है ना, उसमें अगर अपडेट वगैरह आती है तो हमारा Blog जीरो पे आ जाता है कई बार। चाहे आप एक लाख रुपए महीने कमा रहे थे पिछले महीने, अपडेट आई, अब आप जीरो पे आ गए, ये चीज़ें होती हैं। तो उसमें वो प्रॉब्लम है, हम उस चीज़ को फॉलो नहीं करेंगे, हम दूसरा मेथड फॉलो करेंगे जो सबसे आसान है। आपको लिखना है और ट्रैफिक लेके आना है इंस्टाग्राम, यूट्यूब और फेसबुक के थ्रू। कैसे आएगा वो मैं आपको बताता हूँ। देखो आपको क्या करना है, जैसा कि मैंने आपको बोला, आपको एक Blog नहीं बनाना, आपको एक ब्रांड बनानी है। आप जो भी अपने Blog पे कुछ भी Article डाल रहे हो उससे रिलेटेड आपको कुछ छोटे-छोटे शॉर्ट वीडियोस बनाने हैं, ठीक है। अब ये मत कहना कि मेरा फेस अच्छा नहीं है, मेरी आवाज़ अच्छी नहीं है, सारी चीज़ों को उठाओ और फेंक दो। आपको करना क्या है मैं वो बताता हूँ, ये बहाने नहीं चलेंगे, ठीक है। आवाज़ बहुत लोगों की अच्छी नहीं थी लेकिन आज टॉप के यूट्यूबर हैं, शक्ल बहुत लोगों की अच्छी नहीं है लेकिन आज टॉप के यूट्यूबर हैं। आवाज़ और वॉइस होने से कुछ नहीं होता, आवाज़ शक्ल अच्छी नहीं है, सब चीज़ें बेकार की हैं। आप काम करना स्टार्ट करो, सक्सेस मिलेगी। तो आपको क्या करना है, आपको कुछ ऐसे कॉन्टेंट ढूंढने हैं जिनको लोग देखना चाहते हैं, समझ रहे हो ना भाई, जिनको लोग देखना चाहते हैं। तो फॉर एग्जाम्पल, मैं आपको एग्जाम्पल से बता रहा हूँ, सपोज करो एग्जाम्पल है, बाकी दिमाग आपको लगाना है। देखो कोई गवर्नमेंट की जॉब निकलती है या कोई स्कीम निकलती है, आपने उसके बारे में एक पूरा Article लिखा डिटेल में, उससे रिलेटेड आपने एक छोटी सी शॉर्ट वीडियो बनाई कि ये स्कीम निकल रही है, इसमें अप्लाई कर सकते हो। पूरी जानकारी के लिए आपको क्या करना है, आपको अपने मोबाइल का स्क्रीन रिकॉर्डर ऑन करना है, ठीक है। सबके मोबाइल में स्क्रीन रिकॉर्डर होता है, नहीं है प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लो। उसमें बोलना है गूगल पे जाओ, ये Blog का नाम सर्च करो, यानी आप अपने Blog का नाम बताओगे, फिर आप अपने Blog में सर्च करके बताओगे कि भाई उस पर आपने वो Article सर्च किया कि आपको यहाँ से पूरी जानकारी मिल जाएगी, आप पढ़ सकते हो। इससे क्या होगा कि आपके Blog पे लोग आपकी उस वीडियो को देखेंगे, सेम वीडियो इंस्टाग्राम पे डाली, सेम वीडियो यूट्यूब पे डाली, सेम वीडियो फेसबुक पे डाली, तीनों पे जो भी आप काम करोगे, यूट्यूब का चैनल का नाम, इंस्टाग्राम के पेज का नाम, फेसबुक के पेज का नाम, तीनों का आपके Blog का नाम होना चाहिए। एक वीडियो तीनों जगह डाल दी, कहीं भी वायरल हो गई ना, कहीं भी वायरल हो गई, एक एक दिन में लाखों का ट्रैफिक आएगा, करके देख लेना। लेकिन प्रैक्टिस लगेगी, दिमाग लगेगा, आइडिया दिया है, इसको इंप्लीमेंट करोगे ना
ज़बरदस्त लेवल पे फाड़ दोगे। यही ट्रिक गलत तरीके से थोड़ा बोलना नहीं चाहूँगा, हरी ब्लॉगर का नाम सुना होगा, यही ट्रिक यूज़ करता है और पैसा कमाता है, लेकिन उसका फंडा दूसरा है। लेकिन अगर आप जेन्युइन तरीके से इसको यूज़ करोगे ना, जेन्युइन तरीके से आप अंधा पैसा Blogging से कमा सकते हो और आप एक ब्रांड बना सकते हो अपने ब्लॉग को। तो आपको अगर वीडियो एडिटिंग सीखनी है कि शॉर्ट्स वीडियो कैसे रिकॉर्ड करना है, कैसे काम करना है, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो। मैं इसके ऊपर अलग से और वीडियो ले आऊँगा कि कैसे Article की हमें शॉर्ट वीडियो बनानी है। लेकिन काम क्या करना है, अपने ब्लॉग पे अच्छा अच्छा कंटेंट लिखते रहो, प्रोफेश प्रोफेशनली लिखना। आप ये सोचना मैं प्रोफेशनल हूँ इस टॉपिक का, लिखते रहो लिखते रहो। और उसके बाद उन्हीं उन्हीं में से, यूं नहीं है आपने दस Article डाले दस की दस की वीडियो बनानी है, ऐसे Article जो आपको लगता है कि भाई लोग इसमें ज़्यादा इंटरेस्ट लेंगे, उन्हीं की छोटी सी एक मिनट की वीडियो बनानी है। एक मिनट की वीडियो बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, प्रैक्टिस हो जाएगी तो पाँच मिनट में बना लिया करोगे, ठीक है। वही चीज़ आपको तीनों जगह डालनी है और ब्लॉग पे इतना ट्रैफिक आएगा ना मेरे भाई, आप संभाल नहीं पाओगे। करके देखो, ये Blogging करने का सबसे आसान कोर्स मैंने आपको बताया, जिसे करके आप अंधा पैसा कमा सकते हो। कोई इसमें दिक्कत नहीं है, गूगल कुछ भी अपडेट कर दे आपको फर्क नहीं पड़ेगा, आप काम करते रहो, क्योंकि आप ट्रैफिक ट्रिक लगा के लेके आ रहे हो और ये हंड्रेड परसेंट सही है, इससे आपका पैसा बनेगा। अगर आपका कोई डाउट है मन में मत रखना, भाई को कमेंट करके बता देना, भाई आपके कमेंट का रिप्लाई जरूर देगा। और एक चीज़ और बोलना चाहूँगा भाई, मेहनत करोगे ना सब कुछ बनेगा, मेहनत करोगे ना सब कुछ बनेगा। मन में एक चीज़ हमेशा रखना, कोई भी काम शुरू करता हूँ ना, अब मैंने आपको इस काम के बारे में बताया, आपको यकीन नहीं है ना, आप गूगल पे जाके सर्च कर लो क्या ये चीज़ें सच हैं, आपको आंसर मिल जाएगा भाई ये चीज़ें हंड्रेड परसेंट सच हैं। लेकिन दिक्कत क्या है, अगर आप यूट्यूब पे जाके देखोगे बहुत लोग Blogging की बुराई करते हैं, मेरी भी बुराई करते हैं कि ये ऐसा वो वैसा। क्यों करते हैं बुराई? क्योंकि खुद ग्रो नहीं कर पाए। लोग बोलते हैं कि भाई ये ऐसा बता रहा है, ऐसा नहीं होता, Blogging में सक्सेस नहीं मिलती इतनी जल्दी। क्यों नहीं मिलती? क्योंकि भाई लोग ढंग से मेहनत नहीं करते। आईएएस में सक्सेस रेट कितना कम है, लाखों लोग अप्लाई करते हैं, क्या लाखों लगते हैं? नहीं। तो क्या आईएएस की तैयारी करना लोग छोड़ देंगे? भाई जिनमें पैशन है वो लगेगा ना। अगर आप किसी भी काम को ना हार मानने की इच्छा से शुरू करते हो, दुनिया की कोई ताकत आपको नहीं हरा सकती। भाई सोचना शुरू करो कि मैं इस चीज़ से पैसा कमा सकता हूं, मैं मेहनत करूंगा। जो मैंने इसमें बताया उसके बाद रुक गए कि भाई अब सीखने की जरूरत नहीं है, तब भी ग्रो नहीं कर पाओगे। मेहनत करो, जहां से सीखने को मिलता है सीखो, इंप्लीमेंट करो, उसके बाद देखना कितना पैसा बनेगा। ऑनलाइन पैसा कमाने का एक आपको मंत्र दे के जाता हूं, जब हम कोई काम ऑनलाइन शुरू करते हैं ना, स्टार्टिंग में पैसा नहीं बनता, चाहे आप साल तक पैसा ना कमाओ, लेकिन जब आप साल तक मेहनत करते हो ना, चाहे कुछ नहीं कमाया, लेकिन आप कंटिन्यू मेहनत करते रहते हो, दिमाग में नए नए आइडियाज सोचते रहते हो, अगले साल
आप लाखों छापोगे, ये हकीकत है भाई। मैंने 2022 जुलाई में चैनल पे काम करना शुरू किया, बनाया 2016-17 में था, लेकिन जब काम करना शुरू किया ना उस टाइम पे नहीं बनी अर्निंग, लेकिन जब बनने लगी ना भाई ने छप्पर फाड़ दिए थे। जब Blogging स्टार्ट करी थी ना 2009 में, 2016 तक कुछ नहीं कमाया। क्यों? क्योंकि जो रूल्स आपको बताए खुद ही फॉलो नहीं किए। फिर मैंने रूल्स बनाए तब जाके मैंने कमाना शुरू किया। यानी 5-6 साल कुछ नहीं कमाया स्टार्टिंग में, जब लेकिन कमाना शुरू किया तो भाई ने छप्पर फाड़ दिए थे। तो भाई ये चीज़ है, मेहनत करना शुरू करो, जो 5 पॉइंट्स बताए थे उनको फॉलो करना, सक्सेस जरूर मिलेगी। और मैं ये नहीं कहता इस कोर्स को देखकर आप ये सब करो, मर्जी आपकी, करना है तो करो, नहीं तो मत करो। तो चलिए मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए मेहनत करते रहो, लाइफ में सफलता जरूर मिलेगी, बस कभी भी हार मत मानना। जय श्री राधे।